तो चलिए दोस्त, हम लोग अपना आज का क्लास शुरू करते हैं। हम लोग कर रहे थे बेसिक्स। एक बार फटाफट मुझे रिकैप करा दे मुन्ना कि हमने बेसिक्स में लास्ट दिन क्या क्या पढ़ा था। सबसे पहले हमने पढ़ा था अकाउंटिंग, और हमने बोला था accounting is the language of business. याद आ गया क्या? फिर हमने आपको पूरा लॉजिकली पूरा बात को समझाया था कि अकाउंटिंग का कहानी को लेके क्या समझाया था कि भैया जब एक आदमी कोई बिजनेस करता है तो उसको कम्युनिकेट करना पड़ता है आउटसाइडर के साथ। तो आउटसाइडर के साथ कम्युनिकेट करने के लिए क्या चाहिए होता है उसको? लैंग्वेज। और बिजनेस में उसी लैंग्वेज का नाम क्या है? अकाउंटिंग है। फिर हमने अकाउंटिंग का एक सुंदर सा डेफिनेशन बनाया कि accounting is an art, art of recording, recording of transactions and event of financial nature. उसके बाद आगे फाइनेंशियल नेचर टू, हाँ, communicate the business result to the user of financial statement, correct है। फिर हमने डिफाइन किया भैया ट्रांजैक्शन किसको बोलते हैं, तो हमने बोले transaction means performance of any act, any agreement और एनी बिजनेस। याद आ गया? कुछ भी जो हो रहा है वो ट्रांजैक्शन है। फिर हमने बात किया भैया इवेंट के बारे में, तो इवेंट का मतलब हम लोग बोले थे the consequence of a single transaction और a group of transaction at a particular point of time. फिर हमने पढ़ा था फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए हमने बोला था those transaction which fulfil the following two basic conditions. Number one, it will change the financial position of business, that is the position of assets and liabilities. And और नहीं है, एंड और एक कंडीशन है, it can be expressed in terms of money value. दोनों कंडीशन पूरा कर दिया तो ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, दोनों में से एक या दोनों पूरा नहीं किया तो ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं है। फिर हमने पढ़ा था financial event, the consequence of financial transactions at a particular point of time. याद है, पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब बोले थे एट ईयर एंड, याद रहा at year end, at year end, right sir, right right right. फिर हमने समझाया था कि माल परचेस करते हैं ट्रांजैक्शन है, माल सेल करते हैं वो भी ट्रांजैक्शन है, किंतु परचेस सेल के कारण जो प्रॉफिट लॉस आता है वो फाइनेंशियल इवेंट है। जब हम माल परचेस करके बेचे, लास्ट में जो क्लोजिंग स्टॉक बच जाता है बैलेंस, वो भी मेरा फाइनेंशियल इवेंट है। मेरे पास कैश एक लाख था, उसमें से अस्सी हजार फर्नीचर खरीद लिया था, ट्वेंटी थाउजेंड जो कैश बैलेंस बचा था वो भी क्या है, फाइनेंशियल इवेंट। और मैंने बताया था balance sheet is a statement of financial event, ये भी बात किया था। फिर हमने चर्चा किसके बारे में किया था, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हो गया, फाइनेंशियल इवेंट हो गया। फिर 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 मैं मेरे को याद नहीं आ रहा है, मैं देखूं तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बताया था, फाइनेंशियल इवेंट, मैं तो रिवाइज ही नहीं किया, नालायक हूं ना सर, क्या करोगे।
हाँ, फिर हमने बात किया था इसके बारे में, बिजनेस रिजल्ट किसको बोलते हैं। तो हम लोग बोले थे दो तरह का बिजनेस रिजल्ट होता है, एक तो फाइनेंशियल पोजीशन मतलब एसेट लाइबिलिटी, और एक financial performance that is profit and loss का चर्चा किया था। और एक बात बोला था, communicating the business result is the primary objective of accounting, यह भी चर्चा किया था। फिर हमने बात किया था यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। दो तरह के यूजर होते हैं, एक होता है इंटरनल यूजर, एक होता है एक्सटर्नल यूजर। इंटरनल यूजर कौन है? One who manages the business, that is number one owner, number two manager director. Owner का एग्जांपल बोला था, जैसे अगर सोल प्रोप्राइटरशिप है तो जो तुम्हारा सोल प्रोप्राइटर है ही इज द ओनर, तो ही इज इंटरनल यूजर। पार्टनरशिप के केस में पार्टनर, कंपनी के केस में शेयर होल्डर। एक्सटर्नल यूजर कौन है? One who is not the internal user, other than internal user, ठीक है ना। इसमें कस्टमर हो गया तुम्हारा, सप्लायर हो गया, बैंक हो गया, गवर्नमेंट हो गया, एसेट्रा एसेट्रा, इन्वेस्टर हो गया, जितना एग्जांपल लेना ले लो फिर तो। मतलब सीधा बात है, इंटरनल यूजर छोड़ के बाकी जितने लोग बच जाते हैं सब कौन है? एक्सटर्नल यूजर। फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट चार तरह का होता है, तो मैंने बताया था। Number one balance sheet. Balance sheet क्यों बनाते हैं? फाइनेंशियल पोजीशन के लिए, देखने के लिए, एसेट लाइबिलिटी के लिए। फिर हम लोग बनाते हैं trading PL to know the financial performance of the business, profit loss का बात होता है। फिर था cash flow statement to see the movement of cash, cash inflow and cash outflow. और उसके बाद बनाते हैं notes to accounts, it is prepared for disclosure policy, disclosure करने के लिए बहुत सारी चीजों को। फिर हमने बात किया था फिर शायद रिकॉर्डिंग के बारे में। रिकॉर्डिंग कहां होता है? Transactions and events are recorded in, मुझसे बोलो, transactions and events are recorded in, हाँ, बुक्स ऑफ अकाउंट्स। अब मैंने बोला था बुक्स ऑफ अकाउंट्स दो होता है, एक होता है जर्नल, एक होता है लेजर। जर्नल में रिकॉर्डिंग होता है, लेजर में क्लासिफिकेशन होता है। जर्नल है फर्स्ट अकाउंटिंग प्रोसेस, लेजर है सेकंड अकाउंटिंग प्रोसेस। और ये जर्नल और लेजर जो बनाते हैं इसी को हम लोग बोलते हैं book keeping. And book keeping is a starting point of accounting, ये भी हमने बात किया था, याद आ गया, याद आ गया। फिर हम थोड़ा सा फिलोसॉफिकल हो गए थे, मैंने समझाया था ऐसे कि भैया कोई भी माल जब बनता है पहले इनपुट डाला जाता है रॉ मटेरियल, उसको प्रोसेसिंग किया जाता है, आउटपुट निकलता है। तो अकाउंटिंग में इनपुट क्या है? ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट। और ये जो प्रोसेसिंग होता है उसको क्या बोलते हैं? अकाउंटिंग प्रोसेस। और आउटपुट क्या निकलता है अकाउंटिंग प्रोसेस में डालने के बाद? फाइनेंशियल स्टेटमेंट। याद आया? फिर हम मैंने बात किया था अकाउंटिंग प्रिंसिपल को लेकर। अकाउंटिंग प्रिंसिपल किसको बोलते हैं? These are the rules and guidelines for preparation and presentation of financial statement. These are the rules and guidelines for preparation and presentation of financial statement. याद आ गया? फिर मैंने बोला था accounting principle is derived from two things, accounting concept and accounting convention. Accounting concept किसको बोलते हैं? These are the assumptions which are required for preparation of financial statement. Assumptions, keyword है assumption, required for preparation of financial statement. और अकाउंटिंग कन्वेंशन किसको बोलते हैं? कन्वेंशन मैंने समझाया था कि हमारे यहां पर जो परंपरा चल रहा है, परंपरा, समझे मैं? तो any guidelines derive from practice of accounting, accounting कर करके जो हमारा परंपरा बन गया है वही हमारा अकाउंटिंग कन्वेंशन है। टोटल में दस कॉन्सेप्ट है और तीन तो कन्वेंशन, टोटल तेरह पढ़ना पड़ेगा। बस सारा मैं एक बार में नहीं पढ़ाने वाला, मैंने बताया अभी पहले मैंने सिर्फ बेसिक का दो बताया। पहले बताया आपको एनटीडी कॉन्सेप्ट। एनटीडी कॉन्सेप्ट बोलता है business and businessman are two separate identities and all the transaction in the books of accounts are recorded from viewpoint of business and not from the viewpoint of businessman. याद आया, याद आया, याद आया, याद आया, याद आया। इसीलिए जब मालिक कुछ पर्सनल खर्चा करता है बिजनेस का पैसा से, इसलिए हम लोग ड्राइंग्स अकाउंट लिखते हैं। याद करो, याद करो। फिर हमने आपके एनटीडी कॉन्सेप्ट के बाद क्या बताया था, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट। भैया जो भी ट्रांजैक्शन इवेंट मनी में मेजर होगा उसे बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे, और जो भी ट्रांजैक्शन इवेंट मनी में मेजर नहीं हो सकता उसको बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करेंगे। हम खींच के तुमको एक थप्पड़ मारे, क्या इसका कोई जर्नल एंट्री बनाएंगे बुक्स में? <laughs> बोले भैया थप्पड़ ही आते ऐसे थप्पड़ नहीं, क्यों? क्योंकि कितने रुपए का थप्पड़ मारा ये तो बताना मुश्किल है। मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट फेल हो जा रहा है तो रिकॉर्ड नहीं होगा। और फिर मैंने आपको समझाया कि एनटीडी कॉन्सेप्ट और ये जो मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट है, this is the two basic accounting concepts. ये लिखवाया था ना शायद, हाँ ये रहा, बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट होता है। तो भैया टोटल बात करने में लगा सात साढ़े सात मिनट, मतलब पिछले दिन सिर्फ साढ़े सात मिनट का पढ़ाई की है, सोच के देखो लगा दिए दो घंटा, पर लगा साढ़े सात मिनट रिवीजन करने में। रिवीजन करना जरूरी है बच्चे, अपने लोग का ये रहेगा कि अपने लोग जो भी लास्ट दिन पढ़ेंगे ना उसको पहले रिवाइज करेंगे फिर ही आगे बढ़ेंगे। बोलो यहां तक किसी बच्चे के मन में कोई डाउट, कोई तकलीफ, कोई शंका, कोई आशंका, कोई दुविधा, कोई जिज्ञासा, कोई ज्ञान की पिपासा? बोले भैया पहले काम क्या करते थे, टीवी में एक एडवर्टीजमेंट आता है ना, mutual funds are subject to market risk, please read the offer document carefully. वो जो इतना तेज से बोलता है वो आदमी आप ही है ना, आज समझ में आया मेरे को। हाँ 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 हाँ, बस मन तो था उसको देख के तेज बोलना सीखे एक्चुअली। हाँ उसको तेज बोलता हुआ देख के हमको लगता था कितना तेज बोलता, हम बोल पाएंगे कभी, फिर देखा बोल लिए, होता है बस। अच्छा तुम लोगों को समझ में आया, मस्ती मजाक अलग जगह पर, बोलो सारा चीज रिवाइज किए, कोई पॉइंट में दिक्कत है किसी को? दिक्कत है तो ऐसे कर दो, दिक्कत नहीं है तो ऐसे कर दो। हम्म चलो तो कहानी को आगे बढ़ाते हैं। हम लोग जो कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे ना बच्चे, अब उसमें मैं आपको अगला कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं, that is concept number three. इसका नाम है डुअल एस्पेक्ट। Dual aspect.
अच्छा मेरे को बताओ अब तुम लोग कि ये जो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट होता है, बचपन में पक्का सुना हुआ है, डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट किसको बोलते हैं? रिप्लाई करो तो, जो आता है गलत सलत सब बोलो, किंतु बोलो जरूर। डुअल एस्पेक्ट का कॉन्सेप्ट किसको बोलते हैं? डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट कौन बोलेगा, कौन बोलेगा, कौन बोलेगा? कौर जी बोलेंगे, कौर जी बोल रहे हैं हम बोलेंगे भैया, हम बोलेंगे भैया, ठीक है बोलिए कौर जी, आप बोलिए। हम्म हम्म वेरी गुड। और तुलसी जी बोल रहे हैं भैया हम भी बोलेंगे, हम क्यों पीछे रहेंगे, ठीक है तुलसी जी आप भी बोलिए, कौन मना किया? ऐसे नहीं बोलना पड़ेगा, मेरे क्लास में बिना बोले हम छोड़ेंगे ही नहीं, हम तो मुक्का धर देंगे। अच्छा और कुछ, और कुछ मन, मन में कोई नया शब्द और कुछ आ रहा है? नैशा जी बोल रहे हैं हम बोलेंगे भैया, मेरे मन में कुछ नया आ रहा है। हाँ बोलिए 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 बोलिए, दोनों तरह से बुक के। और कोई वर्ड ही नहीं याद आ रहा है डुअल एस्पेक्ट को देख के? दो बार रिकॉर्ड करते कोई सिस्टम उस्टम कुछ था याद आ रहा है मेरे को, डबल एंट्री सिस्टम। तो डुअल एस्पेक्ट और डबल एंट्री सिस्टम सेम है, बोलो यस। <laughs> देखा यही बेसिक्स है। मैं आप लोगों को पहले दिन बोला था ना, मैं राई का पहाड़ बनाऊंगा। छोटा छोटा बात क्या होता है ना, बचपन में हम लोग सुन के आते हैं पर हम लोग कभी समझते नहीं है। समझो अब मेरा बात, डुअल एस्पेक्ट ना एक कॉन्सेप्ट है जो कि आप सही बोल रहे थे, थोड़ा थोड़ा आप लोग को याद ठीक था। डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि every transaction has two aspect. Dual aspect concept क्या बोलता है? Every transaction has two aspect, one is debit aspect and one is credit aspect, and both the aspect should be recorded. अब मन में तुरंत आता भैया यही तो डबल एंट्री सिस्टम है, तो डुअल एस्पेक्ट और डबल एंट्री सिस्टम सेम हो गया। नहीं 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 नहीं, सुनो, डुअल एस्पेक्ट एक कॉन्सेप्ट है, शब्दों पे ध्यान देना, और डबल एंट्री सिस्टम है। The system of accounting which is based on dual aspect concept is known as double entry system. मतलब कॉन्सेप्ट का नाम है डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट को बेस बना के हमने एक सिस्टम डेवलप किया अकाउंटिंग का, उस सिस्टम का नाम क्या है? Double entry system. बोलो मेरा बात समझ में आया? एकदम क्लियर हो रहा है कि और एग्जांपल लूं? समझ में आ गया? तो डुअल एस्पेक्ट क्या है बच्चे, ध्यान से समझना, वो एक कॉन्सेप्ट है बच्चे। इस कॉन्सेप्ट को बेस बना के हमने जो अकाउंटिंग का सिस्टम बना रखा है, उस सिस्टम का नाम क्या है? Double entry system. बोले यहां तक समझ में आया? तो अगले बार कोई पूछेगा dual aspect concept and double entry system same है, बोलो हाँ, यस, ट्रू की फॉल्स, क्या बोलोगे?
ट्रू की फॉल्स, क्या बोलोगे? फॉल्स बोलोगे। वेरी गुड वेरी गुड। अब एक और चीज पूछता हूं, ये जो डबल एंट्री सिस्टम है ये किसने दिया था सबसे पहले पता है? वो आदमी का नाम पता है? चलो एक, एक क्लू देता हूं, इटालियन था, इंडियन तो नहीं था, इटालियन था, बुक में तो यही लिखा हुआ है, इटालियन आदमी था, लूका पैसियोली। मैं नाम दे देता हूं लूका पैसियोली, डोंट वरी, मैं सब लिखाऊंगा, मैं सारा चीज लिखाऊंगा। उस आदमी का नाम था लूका पैसियोली, वो एक बहुत बड़ा मैथमेटिशियन था। उन्होंने ये जो सिस्टम है ना डबल एंट्री सिस्टम, ये 1494 में दिया था। उसने अपना एक बुक निकाला था अरिथमेटिक के ऊपर, ठीक है ना, 1494 में। उस बुक में पहली बार डबल एंट्री सिस्टम का जिक्र हुआ था। और ये जो लूका पैसियोली है ना, इनको हम फादर ऑफ अकाउंटिंग भी बोलते हैं। तो कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है, who is known as father of accounting, तो क्या बोलोगे? Luca Pacioli. Who is known as father of accounting, जल्दी बोलो, लूका पैसियोली। बाकी लोग क्या हो गया, जवान पे ताला लग गया क्या? हम्म, अभी हम बोल दें आज पार्टी आ जाओ, फिर तो देखो गला का आवाज एकदम ढिंचिक ढिंचिक नीचे एकदम आवाज आएगा। हाँ, चार तल्ला बिल्डिंग से नीचे तक सुनाई देगा। बस पढ़ाई के टाइम में मिमियाने लगता है लोग, नालायक कहीं का। चलो लिखो, आओ नालायक हो, लिखो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट लिखो, लिखो as per this concept, as per this concept every transaction, every transaction has two aspect, one is debit and other is credit. One is debit and other is credit, and both the aspects are to be recorded, and both the aspects are to be recorded. भैया वो आप डबल एंट्री के बारे में क्या बोले थे वो भी नोटिंग करा दो ना, नहीं तो हम भूल जाएंगे, हम तो गजनी है। अच्छा हाँ, तुम लोग तो गजनी है, पांच मिनट में भूलता है सब कुछ। तो लिखो, एक नोट लिख लो, ये भी लिखवा ही देते हैं। The system of accounting, the system of accounting The system of accounting which is based, which is based on dual aspect concept is known as double entry system. मैं तो इतना ही बोलता हूं, डुअल एस्पेक्ट एक कॉन्सेप्ट है, डबल एंट्री सिस्टम है। तुलसी जी आप दिखाई नहीं दे रही, पता नहीं क्या हो गया, मिस्टर इंडिया का घड़ी पहन लिए क्या? हम्म, आगे लिखो, this system was given by Luca, भैया लूका छिपी, अरे लूका छिपी नहीं, लूका पैसियोली बोलता है, लूका छिपी। और ये आदमी कहां से था भैया? इटली, इटली नहीं, इटली, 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 इटाली। और ये जो लूका पैसियोली जी है ना, हम्म, ये जो लूका पैसियोली जी है ना, हाँ भैया हाँ, इनको हम लोग क्या बोलते हैं भैया? हम लोग बोलते हैं इनको फादर ऑफ अकाउंटिंग। भैया ये जो डबल एंट्री सिस्टम है, इन्होंने, इन्होंने ये सिस्टम कौन से साल में दिया था भैया? ये तो बताया ही नहीं आप। अच्छा ये भी बताना है मेरे को, लो ये भी बता देता हूं। This system was given by him in 1494, जब हम लोग कोई भी पैदा नहीं हुए थे, ना तुम ना मैं, ठीक है ना। आज के क्लास में ना पूरा एकदम कंसंट्रेशन बनाए रखना। अगर आप कंसंट्रेशन बना के रख पाए तो अकाउंट्स आज एक अलग लेवल में जाने वाला है। और मैं इतना बता रहा हूं, आज के क्लास एंड होते होते अगर आप मेरे फैन बन गए तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं, ठीक है। मैं पहले बोल दिया, मैं जिम्मेदार नहीं हूं, मैं पहले हाथ जोड़ लिया इस बात के लिए। चलो यहां तक हो गया लिखना सबका, आगे लिखो। तो कैसे हैं, खुद के मुंह मियां मिट्ठू बनना है आपको तो बस वही बात है, तुम लोग नहीं बोलेगा तो हमको तो बोलना ही पड़ेगा। टू अप्रोचेस फॉर रिकॉर्डिंग, देखो डबल एंट्री सिस्टम से तो हम लोग रिकॉर्डिंग करते हैं ना, डबल एंट्री सिस्टम में रिकॉर्डिंग करते हैं ना, उसका रिकॉर्ड करने का बच्चे दो अप्रोच होता है, ये सबको पता है। एक का नाम है ट्रेडिशनल अप्रोच। ट्रेडिशनल अप्रोच याद आ रहा है? कोई कोई कुछ बोल पाएगा ट्रेडिशनल अप्रोच के बारे में? जब मैं ट्रेडिशनल अप्रोच, तुमको क्या याद आ रहा है ट्रेडिशनल अप्रोच में, तुमको क्या याद आ रहा है? ये ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से अकाउंट्स वो पर्सनल रियल नॉमिनल होता था, वो बोल रहे हो क्या? हाँ हाँ वही वही। ये जो है ना, ये यूके बेस्ड रूल है। यूके सुना है? यूनाइटेड किंगडम्स, अंग्रेज लोग जो हमारे देश में शासन किए थे, हाँ वो उस देश का उत्पत्ति है। और यहाँ पर जो रूल्स होते हैं वो गोल्डन रूल्स था, सुना है बचपन में कभी? गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंट्स। और दूसरा है जिसको हम लोग बोलते हैं मॉडर्न अप्रोच। ये मॉडर्न अप्रोच जो है ना यूएस बेस्ड है। अगर तुमको याद हो तो इसके अंदर क्या होता है, अकाउंट पांच तरह का होता था। ये पांच तरह का, हाँ, asset, liability, income, expense and capital. और इसके अंदर जो डेबिट और क्रेडिट का रूल्स होता है ना, उसको हम लोग कॉमन सेंस रूल बोलते हैं। मैं बात करूंगा सारा इन डिटेल, बस एक जस्ट पहले ओवरव्यू ऊपर में लिखा भैया क्या है। तो अगर पूछेगा how many approaches of accounting are there, तो क्या बोलोगे? There are two approach. Number one traditional approach which is UK based, यहां पर गोल्डन रूल अपने को सिखाया गया है। और दूसरा है मॉडर्न अप्रोच जो यूएस बेस्ड है। यूएस समझ गया? अरे यूएसए, यूएसए, लंदन जाएंगे, सॉरी लंदन बोल रहे हैं, अमेरिका, अमेरिका, हाँ समझ में आ गया होगा। तो वही यूएस बेस्ड रूल है। और वहां जो डेबिट एंड क्रेडिट का रूल्स दिया है बच्चे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉमन सेंस रूल बोलते हैं। यहां तक नोटिंग हो गया तो बताना भैया, हो तो गया कब का। हाँ, तो अब मेरे को जो सिखाना है वो है ट्रेडिशनल अप्रोच। सिखाना क्या है, चर्चा करना है, क्योंकि ट्रेडिशनल अप्रोच सारा अकाउंट्स का बच्चा लोग को आता है। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से अकाउंट्स कितना तरह का होता है। कोई है होनहार बच्चा जो बता सकता है ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से अकाउंट्स कितना तरह का होता है? अभी बोला भी था, किसी को याद आया हो तो बचपन की बातें, बचपन की यादें, बोलो बोलो, कौन सा कौन सा होता है? वेरी गुड, बट मैं थोड़ा सा चेंज करता हूं। हम लोग बोलेंगे अकाउंट दो तरह का होता है ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से। एक होता है पर्सनल अकाउंट और एक होता है इम्पर्सनल अकाउंट।
एक पर्सनल अकाउंट और एक इम्पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट और एक इम्पर्सनल अकाउंट। ये जो अब ना मैं अपने मन में एक इमेजिनरी लाइन टान रहा हूं, तुमको टानने का जरूरत नहीं है, ये मेरे मन का एक इमेजिनरी लाइन है, हाँ, जो बीच से ऐसे रास्ता बनाया है। अब ये जो इम्पर्सनल अकाउंट है ना, हाँ भैया, ये दो तरह का होता है। जो आप बोलने का कोशिश कर रहे थे, जो होता है एक रियल अकाउंट होता है और एक नॉमिनल अकाउंट होता है। एक रियल अकाउंट होता है और एक नॉमिनल अकाउंट होता है। एक रियल अकाउंट होता है और एक नॉमिनल अकाउंट होता है। बोलो ठीक है, यहां तक ठीक है मुन्ना, यहां तक ठीक है मेरा बच्चे, यहां तक ठीक है? मेरा फोटो कहां चला गया? अच्छा, अब ये जो पर्सनल अकाउंट है ना बच्चे, किसको बोलते हैं, रियल किसको बोलते हैं, नॉमिनल किसको बोलते हैं, सारा बात करते हैं एक एक करके। पहले पर्सनल अकाउंट किसको बोलते हैं, देखो एकदम सीधा सीधा बात है, नाम ये personal account, account which is related to person. अब वो रियल पर्सन भी हो सकता है, आर्टिफिशियल पर्सन भी हो सकता है। रियल आर्टिफिशियल समझते हो ना, तो सच्ची मुच्ची का आदमी का भी हो सकता है, राम श्याम जोदू मोदू पोंचू मोदना, समझ रहे हैं, और या फिर किसी कंपनी का नाम, फर का फर्म का नाम, ऑर्गेनाइजेशन का नाम, तो वो सब हो सकता है। सीधा सीधा बात है, पर्सनल अकाउंट का मतलब हो गया which is related to person. कि पूछेगा पर्सनल अकाउंट क्या है, तो क्या बोलेंगे, which is related to person, which is related to person. तो फिर बहुत सारे बच्चे पूछ लेते हैं भैया फिर इम्पर्सनल अकाउंट किसको बोलेंगे? सीधा सीधा आंसर है, जो पर्सनल अकाउंट नहीं है, पर्सन से रिलेटेड है तो पर्सनल अकाउंट है, और जो पर्सन से रिलेटेड नहीं है उसको बोलते हैं इम्पर्सनल अकाउंट। इन शॉर्ट मैं ऐसे बोल सकता हूं, this is other than personal account, other than personal account. थोड़ा थोड़ा समझ रहे हैं, थोड़ा थोड़ा। अब बच्चे सुनना ध्यान से, अब ये जो पर्सनल अकाउंट होता है ना, ये तीन तरह का होता है। हाँ हाँ, पर्सनल अकाउंट तीन तरह का होता है। एक होता है नेचुरल पर्सनल अकाउंट, ठीक है, एक होता है नेचुरल पर्सनल अकाउंट। मैं चार लाइन छोड़ रहा हूं एग्जाम्पल लिखने के लिए, समझाने के लिए, एक दो तीन चार। दूसरा होता है आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट, ठीक है, यहां पर तुम एट लाइंस करीब छोड़ लो या ten lines, one two three four five six seven eight nine ten. और एक होता है बच्चे representative, representative personal account, representative personal account, representative personal account. ये देखो, तो भैया हमको जल्दी से रिप्लाई करो, अगर कोई पूछेगा पर्सनल अकाउंट कितना तरह का होता है तो क्या बोलेंगे? भैया तीन तरह का होता है। एक होता है नेचुरल पर्सनल अकाउंट, एक होता है बोलो बोलो आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट, और एक क्या होता है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। बोलो जी, ठीक है भैया। नेचुरल पर्सनल अकाउंट किसको बोलते हैं? नेचुरल पर्सनल अकाउंट सीधा सीधा बात बोले, ह्यूमन बीइंग का अकाउंट, जो सच्ची मुच्ची का इंसान है ना उसके नाम का अकाउंट। जैसे मैंने बोला राम, श्याम, जोदू, मोदू, पोंचू, मदना, ये सब नाम है। Abhimanyu Agarwal account, Tulsi account, Naisha account, ठीक है ना, सबनीत कौर अकाउंट। अब समझ रही है, सब सच्ची मुच्ची का इंसान है ना ये लोग। तो ह्यूमन बीइंग के नाम का जो अकाउंट होता है ना बच्चे, उसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल पर्सनल अकाउंट। बात समझ में आया? कौन सा वाला अकाउंट? ह्यूमन बीइंग के नाम का अकाउंट। बोलो क्लियर है? तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं लिख देता हूं, जैसे कि कोई राम आ गया, कोई श्याम आ गया, कोई हरि अकाउंट आ गया, ठीक है ना, एसेट्रा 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 एसेट्रा। दूसरा है आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट। आर्टिफिशियल समझ रहा है मतलब ये लोग सचमुच का ह्यूमन बीइंग नहीं है मुन्ना, ए मुन्ना तुम लोग हो ना, हाँ, ये लोग सचमुच का ह्यूमन बीइंग नहीं है, समझ रहा है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं आर्टिफिशियल के लिए बोल रहा हूं, जैसे मैं बोल रहा हूं एनी कंपनी, एनी कंपनी, क्या आप मुझे कोई भी एक कंपनी का नाम बोलोगे जो आपको आता हो? क्या आप मुझे कोई भी कंपनी का नाम बोलोगे जो आपको आता हो? बोलो, पूरा बोलना, कंपनी का नाम मेरे को सुनाई नहीं दिया इसीलिए बोल रहा हूं, वापस बोल एक बार। हाँ, इंफोसिस बोल सकते हैं, रिलायंस आप लोग का फेवरेट कंपनी है, टाटा है, कितना सारा कंपनी है, कंपनी का कोई कमी है क्या? तो ये सब जो है कोई भी कंपनी तुम लिख लो, चाहे तुमको लिखना है तो, जैसे मैं लिखा रिलायंस इंडस्ट्रीज, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज क्या है? ये ये आर्टिफिशियल पर्सन है। सचमुच का आदमी है क्या कोई रिलायंस? नहीं भैया, ये एक आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है। जैसे कोई फर्म का नाम ले लो, एनी फर्म, मान लो मैंने और सबनीत जी ने मिलकर एक पार्टनरशिप फर्म बनाया, ए एन एस, नहीं समझा, मेसर्स ए एन एस। तो ये जो है पार्टनरशिप फर्म का नाम हो गया अभिमन्यु एंड सबनीत जी, ठीक है ना। ये अपने मन का कोई भी नाम लिख लो, जैसे बचपन से पढ़ रहे हैं A B C, messrs A B C, समझ रहा है। तो ये क्या हो गया, एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो ये भी एक आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है। जैसे कोई भी स्कूल ले लो, एनी स्कूल, स्कूल में पढ़ा है क्या तुम लोग? जो खुद ही कंफ्यूज है, स्कूल में पढ़ा है क्या? हाँ, तो अपने स्कूल का नाम लिख लो, जो भी था तुम्हारे स्कूल का नाम वहां लिख लो, क्योंकि तुम्हारा स्कूल के सचमुच का आदमी है क्या? नहीं, वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है। जैसे एनी कॉलेज, क्या तुम लोग कॉलेज में चला गया क्या? तो अपने कॉलेज का नाम लिख लो, सेंट जेवियर्स कोलकाता, ऐसा जो भी है, साउथ सिटी कॉलेज, ऐसे है हमारे कलकत्ता में, Heramba Chandra college, Prafulla Chandra college, Shivnath Shastri college, Bhawanipur education society. तुम लोग कोई है क्या कलकत्ता से? हम तो पूछे भी नहीं है सब बात। कोई है? नहीं। अच्छा जी भैया, और बताओ, लिख लेना कॉलेज का नाम अपने हिसाब से लिख लेना। एनी पॉलिटिकल पार्टी, मैं तो कोई नाम नहीं लिख रहा, नहीं तो मेरे को उस पार्टी से एसोसिएट कर दिया जाएगा। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का भी नाम है ना, ये तो कोई सच्ची का आदमी थोड़ी ना है। अब बीजेपी है, कांग्रेस है, टीएमसी है, एआईडीएमके है, कितना सारा है, है ना। वो आप है, आप आप झाड़ू वाला, आप दिल्ली वाला है ना, आम आदमी पार्टी। तो ये सब पॉलिटिकल पार्टी भी एक आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है हमारे लिए, क्योंकि सचमुच का इंसान थोड़ी ना है लोग, ये तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम हो गया। और एग्जांपल देता हूं, एनी बैंक, बैंक समझते हो? ए, पगलू लोग बैंक समझते हो? कोई बैंक का नाम पता है? जैसे कि State Bank of India account, और बोलता हूं कैनरा बैंक अकाउंट, पीएनबी सुना, PNB, Punjab National Bank account, HDFC bank account, etcetera etcetera.
क्योंकि सोचो ना, जब मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बोल रहा हूं तो ये क्या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का सच्ची का आदमी है? नहीं, ये तो आर्टिफिशियल है ना, ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। HDFC bank, ICI bank, Kotak Mahindra bank, ये सब क्या है? एक सब अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, सच्ची का आदमी थोड़ी ना है लोग, तो ये आर्टिफिशियल पर्सन हो गया। कोई भी क्लब का नाम, एनी क्लब, अगर आप किसी क्लब के मेंबर हो तो लिख सकते हो सैटरडे क्लब, आमरा शबाई क्लब, बोला भैया ये सब नहीं, फुटबॉल क्लब का नाम लेंगे हम, मैनचेस्टर यूनाइटेड, चेल्सी, आर्सेनल, सुना ये सब नाम सुना होगा शायद कभी अपनी जिंदगी में ये सब। नहीं भैया हम तो आईपी आईपीएल का टीम का नाम लेंगे, वो सब भी तो एक तरह से क्लब ही हो गया ना भैया। हम्म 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 जैसे कोलकाता नाइट राइडर्स, क्या था, मुंबई नहीं चेन्नई सुपर किंग्स, और मुंबई का क्या था हम भूल गए, जो भी था, समझ गया ना तुम लोग, हाँ मुंबई इंडियंस, राइट। तो वैसे एक तो क्लब का नाम लिख के रख लो एग्जाम्पल के तौर पे, अपना मनपसंद क्लब लिखो ना, अच्छा याद रहेगा फिर। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स कम तो नहीं हो जा रहा भैया। फिर ये क्या है, रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट, तो लिखो इसमें any account which represent either a single or a group of natural or artificial person. Any account, ऐसा कोई अकाउंट जो रिप्रेजेंट करता है, किसको रिप्रेजेंट करता है, आइदर सिंगल, या तो कोई एक आध जन को, या एक से ज्यादा ग्रुप को, किसका, कौन सा ग्रुप, या तो नेचुरल पर्सन का या तो आर्टिफिशियल पर्सन का ग्रुप। भैया एग्जाम्पल दीजिए, ऐसे नहीं चलेगा भैया, एग्जाम्पल बोलिए। जैसे एग्जाम्पल बोले, अच्छा एग्जाम्पल बोल रहा हूं, बैंक अकाउंट। अब जैसे ही मैं बैंक अकाउंट लिखा, बच्चा लोग एकदम पिनक गया मेरे पर, बोले तो आदमी पागल है रे, कहां गए, दो मिनट पहले खुद मुंह से चिल्ला रहे थे बैंक आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है, आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है, और बस अभी दो मिनट भी नहीं हुआ है, अब बोलते हैं नहीं नहीं बैंक रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल है।
क्या पागल हो गए हैं क्या भैया? दो, दो, दोनों कैसे हो सकता है? नहीं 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 नहीं, थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर समझो। यहां पर मैं सिर्फ बैंक अकाउंट बोल रहा हूं और वहां पर बैंक का नाम बोल रहा था, State Bank of India account, Canara bank account. मेरा बात समझ रहा है? यहां सिर्फ बैंक बोल रहा हूं, तो इसको रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल क्यों बोला? Because it represents all my banks. नहीं समझा? मेरे पास स्टेट बैंक में पचास हजार रुपया है, कैनरा बैंक में पचास हजार रुपया है, एचडीएफसी बैंक में पचास पचास हजार रुपया है, तो तीनों मिला के टोटल वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है ना। तो मैं बोलूंगा मेरा बैंक बैलेंस वन लाख फिफ्टी है, तो जब मैं यहां बैंक बोल रहा हूं तो it is representing all the bank. Word पे ध्यान देना, it is representing all the bank, क्योंकि सारे बैंक को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये इसलिए रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। किंतु अगर मैं बैंक अकाउंट नहीं बोल के State Bank of India account बोलूं, कैनरा बैंक अकाउंट बोलूं, एचडीएफसी अकाउंट बोलूं, कोटक महिंद्रा बैंक अकाउंट बोलूं, जब मैं नाम यूज कर रहा हूं तब वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, तब वो आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट है। क्या आप ये छोटा सा डिफरेंस समझ पा रहे हो? बचपन में इतना तो बात ही नहीं हुआ, चर्चा ही नहीं हुआ, लड़ाई नहीं हुआ बात को लेके। और कहीं पर भी आपको लगे ना कि आप बचपन में कुछ और पढ़ रखे हैं, तो बिल्कुल मेरे को टोकना, रोकना और लड़ाई करना साथ में, दोनों जन मिलकर लड़ेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि मैं बोला और मान लिए, तब तो क्या मतलब हुआ, फिर तो क्या प्रोफेशनल बने। बचपन में भैया मेरे को ऐसा सिखाया था, आप गलत बोल रहे हैं, ऐसे ही बोल देना डायरेक्ट, तब तो मजा आएगा, तब मैं तुमको काउंटर करूंगा, फिर तुम मेरे को काउंटर करेगा, तब मजा आएगा सीखने में, ठीक है ना। अच्छा नेक्स्ट, तेरी नेक्स्ट है, देखो एग्जांपल दे रहा हूं, डेटर अकाउंट। डेटर समझते हो? डेटर मतलब हो गया हमारा कस्टमर, कस्टमर जिससे हमने उधारी में माल खरीदा है, जिससे पैसा मिलना बाकी है। तो अकाउंट्स में जिससे पैसा मिलना बाकी होता है उसको क्या बोलते हैं? डेटर ही ना बोलते हैं। मतलब मान लो, मान लो मैंने आपको कोई माल बेचा उधार में, आप मेरे कस्टमर हो ना, अगर मैंने उधार में बेचा है तो आपसे मुझे पैसा मिलना बाकी है, मुझे मिलेगा आपसे पैसा, तो आप मेरे कौन हो? आप मेरे अकाउंट्स के लैंग्वेज में क्या बोलेंगे? डेटर हो। आप मेरे कौन हो? डेटर हो। बात समझ में आया? तो डेटर रिप्रेजेंटेटिव पर्सन क्यों? मेरा क्या एक ही डेटर है? एक राम है, एक श्याम है, जोदू है, मोदू है, पोंचू है, मोदना है, इतना सारा डेटर है। किंतु क्या मैं नाम लेके बोल रहा हूं राम श्याम ऐसे बोल रहा हूं? नहीं, मैंने डेटर बोला, तो जब मैं डेटर बोल रहा हूं it is representing all my customer. Word पे ध्यान देना, it is representing all my customer, क्योंकि ये सारे कस्टमर को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए ये मेरा रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है, इसलिए मेरा रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। बोलो समझा पा रहा हूं? ऐसी हो गया मुन्ना जैसे क्रेडिटर अकाउंट। क्रेडिटर समझते हो? मेरा सप्लायर जिससे मैंने उधार में खरीदा है, जिसको पैसा देना बाकी है, भैया क्रेडिटर कौन है? क्रेडिटर कौन है? सप्लायर है, सप्लायर जिससे मैंने उधार में माल खरीदा है, जिसको पैसा देना बाकी है। जैसे मैं जो एग्जांपल ले रहा था, मैंने आपको बेचा, तो आप ऐसे सोचो ना, आपने मेरे से खरीदा उधार में, मैं आपका सप्लायर ऑफ गुड्स हो गया, तो आप, आपको पैसा देना ना मेरे को, you have to pay me the money. तो फॉर यू, आपके लिए मैं कौन हुआ? क्रेडिटर। अब आपका तो सिर्फ एक क्रेडिटर नहीं है अभिमन्यु अग्रवाल, आपके तो और बहुत सारे क्रेडिटर हैं, सबका अलग अलग नाम होगा। पर जब मैं क्रेडिटर बोल रहा हूं तो I am representing all the creditor, all the supplier, क्योंकि रिप्रेजेंट करे सारे सप्लायर को, इसलिए एक रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। बोलो बात समझ में आ रहा है? ए पगलू लोग, हम्म, ये सारा इतना डेप्थ में पता था कि आपको पहले से? हम्म, मैंने बोला मेरे को थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, बस मैं अलग लेवल पे लेके जाऊंगा। अगला एग्जांपल है, जैसे कैपिटल अकाउंट का एग्जांपल लिया। अभी जो कैपिटल अकाउंट होता है ना मुन्ना, कैपिटल किसका अकाउंट होता है? मालिक का अकाउंट। अब मान लो मैंने बिजनेस चालू किया, मैं हूं अभिमन्यु अग्रवाल, मेरे नाम से जो अकाउंट बनेगा अभिमन्यु अग्रवाल थोड़ी ना बनता बुक्स में, कैपिटल बनता है। मालिक को नाम से नहीं बुलाते, कैपिटल बोल के बुलाते हैं ना। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, किससे लूं? नैशा जी से एग्जांपल लूंगा। नैशा जी अनम्यूट करो जल्दी से, मेरे को आपसे बात करना है। मेरे क्वेश्चन का जवाब दो। आपके घर में अभी सबसे बड़ा कौन है? अच्छा पापा, पापा का नाम क्या है? मनोज जी। तो कैसे जब पापा से बात करते हो एक बार ट्राई करना घर में बोलने का, ए मनोज इधर सुन, क्या होगा पता है उसके बाद दीवारों में चुनवा दिए जाओगे, जो कुटाई होगा ना एकदम मस्त कुटाई होगा, मालिश तेल मालिश हो जाएगा उस दिन। क्यों बोलो तो? क्योंकि जो घर का सबसे बड़ा है उसको तुम ऐसे नाम से नहीं बुला सकता है, उनको इज्जत देना पड़ेगा। पिताजी पापा जो भी है आपको इज्जत देना पड़ेगा। ऐसे ही मालिक में सबसे, सॉरी बिजनेस में सबसे बड़ा कौन है? मालिक। तो मालिक को नाम से नहीं बुलाते हम लोग, हाथ जोड़ के बोलते हैं कैपिटल। समझ में आ रहा है मेरा, मेरा भावनाओं को समझो। तो जब मैं कैपिटल बोल रहा हूं तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? मालिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, मालिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, मालिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि ये रिप्रेजेंट करता है मालिक को, इसलिए एक तो क्या बन गया? रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट बन गया। बोलो सारा बच्चा लोग क्लियर है? एग्जाम्पल समझ में आया? मैंने एक बच्चे के साथ जो एग्जाम्पल लिया अभी, हाँ घर में ट्राई मत कर लेना ये सब, हाँ फिर मैं जिम्मेदार नहीं हूं, वो तो समझाने के लिए बोला था, याद रह जाए। अच्छा जी, नेक्स्ट आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस सुना कभी? जब मैं बोल रहा हूं आउटस्टैंडिंग, मान लो फॉर एग्जांपल आउटस्टैंडिंग सैलरी 10,000, इसका मतलब क्या है?
मैं इसका सीधा मतलब है सैलरी देना बाकी है दस हजार, किसको? उस आदमी को। तो जब मैं बोल रहा हूं सैलरी देना बाकी है उस आदमी को, तो क्या मैं बोल सकता हूं ये अकाउंट रिप्रेजेंट करता है उस आदमी को? क्योंकि रिप्रेजेंट करता है उस आदमी को, तो ये कौन सा अकाउंट हो गया? रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट हो गया। एग्जाम्पल और ले लो सर, साथ साथ लिखते रहना। हाँ, प्रीपेड एक्सपेंस, जैसे मैंने बोला फॉर एग्जांपल कोई प्रीपेड इंश्योरेंस, तो प्रीपेड इंश्योरेंस का मतलब क्या है? इंश्योरेंस पेड इन एडवांस, अपने एडवांस में दे दिया इंश्योरेंस, किसको? किसको? उस आदमी को या उस इंश्योरेंस कंपनी को। तो यह अकाउंट रिप्रेजेंट कर रहा है उस इंश्योरेंस कंपनी को जिसको हमने पैसा टाइम से पहले दे दिया, एडवांस में दे दिया, क्योंकि उसको रिप्रेजेंट करता है, इसलिए मेरा ये रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। अरे बोलना ठीक है भैया, और एग्जांपल और लो लो लो, मेरे पास एग्जांपल ही कमी नहीं है sir. Accrued income account, accrued income जानते हो? अक्रूड इनकम का मतलब है इनकम मिलना बाकी है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको पढ़ा लिया, पर मैंने आपसे अभी फीस नहीं ली, एकदम सिंपल बोलता हूं, जल्दी समझोगे। टीचर का फीस आते ही स्टूडेंट जल्दी समझता है, पता नहीं क्यों, क्या हो जाता है उसको, एक्स्ट्रा नॉलेज आ जाता है जल्दी से। तो मेरा एग्जाम्पल ले लो, मान लो मैंने आपको पढ़ा दिया, पर मैंने अभी तक आपसे फीस लिया नहीं है, मिलना बाकी है। तुम बोलूंगा ना मेरे लिए अक्रूड फीस है, मिलना बाकी है। तो जब मैं बोल रहा हूं मिलना बाकी है किससे? उस स्टूडेंट से। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है उस स्टूडेंट को जिससे पैसा मिलना बाकी है, तो ये भी एक रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट हो गया। समझ गया? एक और लिख लो, प्री रिसीव्ड रेंट। बोले भैया बस हो गया, बहुत है, कितना एग्जांपल लिखाऊं, ठीक है चलो last, pre received rent income, rent लिख दिया मैंने, इसको इनकम लिख ले, मैं जनरल फॉर्म दे देता हूं। कोई भी इनकम जो पहले मिल गया, टाइम से पहले मिल गया, इसे प्री रिसीव्ड रेंट ही बोल रहा था। मान लो मेरा एक प्रॉपर्टी है, मैंने रेंट पे चढ़ा दिया, तो मेरे को मिलता है पैसा। अब मेरे को वो आदमी ना टाइम से पहले दे दिया, एक महीना पहले ही पैसा दे दिया, तो मैं बोलूंगा ना प्री रिसीव्ड हो गया, टाइम से पैसा मिल, पहले मिल गया, किससे? बोलो ना किससे? उस आदमी से, क्योंकि ये रिप्रेजेंट कर रहा है उस आदमी को, तो ये मेरा रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। बोलो मैं समझा पा रहा हूं? हम्म, तो भैया जी पर्सनल अकाउंट किसको बोलते हैं? Account relating to person. Personal account कितना तरह का होता है? तीन तरह का। Number one, natural personal account, human being account. Number two, artificial personal account, जो सचमुच का इंसान नहीं है, कोई भी company, organisation, firm, school, college, political party, club, इसका बना। और तीसरा है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। रिप्रेजेंटेटिव कौन होता है? Any account which represents either a single or a group of natural और आर्टिफिशियल पर्सन।
हो गया। अब मैं चला इम्पर्सनल अकाउंट की तरफ। इम्पर्सनल में हमने पढ़ा कि इम्पर्सनल अकाउंट दो तरह का होता है, एक होता है रियल अकाउंट और एक क्या होता है नॉमिनल अकाउंट। तो इसमें पहले मैं डिस्कस करने जा रहा हूं रियल अकाउंट किसको बोलते हैं। ये सारे बच्चों को पता है, तो मुझे आपसे ही आंसर चाहिए। मेरे को रियल अकाउंट अगर कोई पूछ ले, मेरे को डिफाइन करना है तो मैं क्या लिखूं, रियल अकाउंट किसको बोलते हैं? ये सबको पता होना चाहिए इस लेवल पे, और है मुझे पता है, पता है, बताओ। ये सब एग्जाम्पल लिख लिया था ना तुम लोग रिप्रेजेंटेटिव का सारा, किसी का छूटा उटा तो नहीं था, किसी का कोई छूटा उटा तो नहीं था ना बच्चे लोग? ठीक है। अब मेरे को ये बताओ ये रियल अकाउंट किसको बोलते हैं। चलो मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा, रियल अकाउंट किसको बोलते हैं? रियल अकाउंट किसको बोलते हैं? बचपन में सुना हुआ है, बोलो ना, कुछ बोलो ना, गलत सलत बोलो। हम कौन सा बोले कि भैया तुम गलत बोलेगा तो जायदाद से बेदखल कर दिया जाएगा। बोलो ना, गलत बोलो, कोई दिक्कत नहीं है, जो आता है बोलो बेटा, नहीं बोलेगा तो सीख नहीं पाएगा कभी। बोलो रियल अकाउंट किसको बोलते हैं? अच्छा तुलसी दीदी पहले बोलेगी, ठीक है बोलो बोलो। तुलसी दीदी हाथ उठा रही है, भैया हम बोलेंगे हम बोलेंगे, ठीक है बोलो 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 बेटा, रियल अकाउंट किसको बोलते हैं? जो आता है मन में बोलो। हाय हाय, अच्छा नैशा दीदी हाथ उठा रही है, अच्छा नैशा दीदी बोलो। अच्छा अच्छा कौर जी कुछ बोलो, कौर जी। चलो यार याद आया। All assets account are real account, यही सीखा हुआ है बचपन से, वेरी गुड। तो भैया क्या सीखा हुआ है? All assets account are real, यही तो लिखा सीखा हुआ है। किंतु सुनो ना सुनो ना सुनो ना सुनो ना सुनो ना, all assets account are real account जो है ना, ये ये एक इनकम्प्लीट डेफिनेशन है। बचपन में इतना ही बोलता था, जितना भी एसेट है ना वो सारा रियल अकाउंट है, बट मैं कुछ एडिशन करना चाहता हूं इस डेफिनेशन में। All assets account are real account excluding any receivable.
Excluding any receivable. ये आपको नहीं मिलेगा लिखा हुआ, पर मैं बता रहा हूं बचपन का डाउट क्लियर हो जाएगा। मतलब ये समझे नहीं, हम बोले सारे एसेट अकाउंट ही रियल अकाउंट होते हैं, जितना भी एसेट होता है, but excluding any receivable. Receivable मतलब अगर पैसा मिलना बाकी है तो वो एसेट तो है। अगर मेरे को किसी से पैसा मिलना बाकी है तो मेरा एसेट तो है, मगर वो रियल अकाउंट नहीं कहलाता। तो भैया आप बोल रहे हैं एक्सक्लूडिंग एनी रिसीवेबल, और रिसीवेबल आप बोल रहे हैं एसेट है किंतु वो रियल नहीं है, तो फिर क्या है? तब वो पर्सनल अकाउंट बन जाता है। जरा गौर से सोचो, ये पर्सनल अकाउंट होता है। भैया कैसे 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 कैसे, मैं समझा नहीं भैया, एग्जाम्पल लेकर समझाओ। मैं, मैं समझाता हूं ना यार, मैं हूं ना यार, मैं मैं सारा चीज खुदा भी नहीं करूंगा अभी। देखो मैं बताता हूं, जैसे आप बोलते हो डेटर, ए भाई साहब डेटर, बात करें डेटर का, डेटर का चर्चा किया जाए। बोलो डेटर मतलब क्या है भैया? वो कस्टमर जिससे पैसा मिलना बाकी है, मिलना बाकी मतलब रिसीवेबल है। अब तुम बताओ बचपन से डेटर को क्या बैलेंस शीट के एसेट साइड में नहीं लिखते थे क्या? हाँ भैया एसेट साइड में लिखते थे, हाँ हाँ हाँ। तो डेटर है तो एसेट, मगर क्योंकि वो रिसीवेबल है ना मुन्ना, इसलिए वो रियल अकाउंट नहीं है, वो पर्सनल अकाउंट के कैटेगरी में है। Land, building, plant, machinery, goodwill, patent, copyright, ये सब एसेट है, ये सब रियल अकाउंट है। मगर मैंने एग्जांपल किसका लिया? डेटर। डेटर है तो एसेट, पर क्योंकि वो रिसीवेबल है तो एसेट होते हुए भी रियल के कैटेगरी में नहीं आएगा, वो पर्सनल के कैटेगरी में आएगा। बचपन में रटा देता था, तुम लोग सोचता था बैलेंस शीट के एसेट साइड में डेटर है इसीलिए वो रियल अकाउंट होता है। नहीं, गलत गलत। बचपन में शायद डाउट आया भी होगा, टीचर लोग बताया होगा तो ठीक से, ठीक है ना। हो सकता है तुमको खुद को डाउट आया हो, भैया डेटर तो आदमी होता है, पर्सनल होना चाहिए, फिर उसको आप उसमें क्यों डाल रहे हो, रियल में क्यों डाल रहे हो? और टीचर लोग सिखाता था पर्सनल अकाउंट है। आज लॉजिक समझो बात को कि सारा एसेट रियल होता है, मैं मानता हूं, बट एक्सक्लूडिंग एनी रिसीवेबल, क्योंकि कोई अगर पैसा मिलना बाकी है तो वो आपका एसेट तो है मगर वो रियल नहीं है, वो पर्सनल अकाउंट है। भैया आप ना एक ही एग्जाम्पल रट के आए हो, और कोई एग्जाम्पल दो। अरे यहीं पर लिखा है और मैं दे देता हूं, कहां गया रिसीवेबल, ये रहा। अक्रूड इनकम, अब सोचो अक्रूड इनकम मतलब पैसा मिलना बाकी है, मिलना बाकी है, रिसीवेबल है। बचपन में याद करो इसको बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिखाते थे, याद आ रहा है किसी को? थोड़ा बड़ा अगर पढ़ाई करके आया, हम उम्मीद करते हैं थोड़ा मोड़ा पढ़ा है तो।
तो ये रिसीवेबल है तो इसलिए एसेट तो है, पर क्या ये रियल अकाउंट है क्या? ना ना ना, क्योंकि रिसीवेबल है तो ये रियल नहीं है, ये पर्सनल अकाउंट के कैटेगरी में चला जाता है। तो इसलिए सही डेफिनेशन अगर कभी कोई पूछे ना रियल अकाउंट का, तो क्या बोलोगे? All assets are real account excluding any receivable. ये जरूर बोल देना, एक्सक्लूडिंग एनी रिसीवेबल। बोलो समझ आया? Excluding any receivable. अब आगे एसेट को लेके थोड़ा सा और चर्चा कर ही लेते हैं भैया। जैसे आपने अभी बोला कि all assets accounts are real account excluding any receivable, ठीक है, पर मेरे को याद आ रहा है मैंने बचपन में पढ़ा था, ये जो एसेट होता है ना, ये दो तरह का होता है। हमको नहीं पता आपको याद है कि याद नहीं है। एक हुआ करता था जिसको हम बोलते थे टेंजिबल एसेट, कुछ याद आ रहा है ऐसा वर्ड्स? और एक होता है इनटेंजिबल एसेट। एक टेंजिबल और एक इनटेंजिबल एसेट, एक टेंजिबल एसेट और एक इनटेंजिबल एसेट, एक टेंजिबल एसेट और एक इनटेंजिबल एसेट। चलो कौन मुझे एक्सप्लेन करेगा टेंजिबल इनटेंजिबल? ये इजी है, खुद से हाथ उठाओ, नहीं तो मैं तुम्हारा मन का बात पढ़ के तुम्हारा नाम ले लूंगा। अच्छा तुलसी जी फिर से हाथ उठा रही है। तुलसी जी बोल रहे भैया मैं बोलूंगी, मैं बोलूंगी, बोलो। हाँ, जिसको हम लोग हम्म इंटेंजिबल क्या है? विच मतलब यू कैन टच और यू कैन नॉट टच। अच्छा अच्छा, you can not touch, you can not see, you can only feel it, correct. बाकी बच्चे लोग को भी यही पता है कि और कुछ पता है? नहीं, एकदम सही बोला बच्चे ने। टेंजिबल का मतलब है, सीधा बात है, जिसको छू सकते हैं, टेंजिबल छू सकते हैं। इनटेंजिबल मतलब छू नहीं सकते, सिर्फ फील कर सकते हैं। तो कोई पूछेगा ना व्हाट इज टेंजिबल एसेट, तो मैं तो एकदम सिंपल बोलता हूं, which has a physical existence. क्या बोला? Which has a physical existence. ये वर्ड समझा English, which has a physical existence. Intangible किसको बोलेंगे? चलो बोलो, खुद बनाओ English. Which which does not have any physical existence. भैया ये टेंजिबल एसेट का एग्जांपल दीजिए ना। Land account, building account, plant, machinery, cash, etcetera etcetera. Furniture लिख दो, फिक्सचर लिख दो, मोटर कार लिख दो, मोटर व्हीकल लिख दो। इनटेंजिबल आपने बोला जिसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, मुझे अच्छा लगा। और आप ही ने एग्जाम्पल अभी बोला था, एग्जाम्पल के तौर पे क्या बोला था फिर से याद दिलाना, goodwill account, patent, copyright, software, trademark, etcetera etcetera. यही सब बोलना चाह रहा था ना आप थोड़ा देर पहले। कलम से कलम मिलाते चलो, आपका कलम नहीं रुकना चाहिए सर, कलम से कलम मिलाते चलो। बोलो हो गया? बस एक और बचा है, रियल के बाद कौन सा बच गया? नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट भैया, भैया नॉमिनल अकाउंट किसको बोलते हैं? All expenses and losses and all incomes and gains account. जितना भी तरह का एक्सपेंस, लॉस, इनकम और गेन है, ये हमारा नॉमिनल अकाउंट है। Expenses, losses, incomes and gains account are nominal account. Expenses, losses, incomes and gains account are nominal account. भैया एग्जांपल बता पाओगे? तुम बताओ भैया। सैलरी अकाउंट, हाँ अगर मैं सैलरी पे कर रहा हूं तो मेरे लिए एक्सपेंस है, नॉमिनल, और सैलरी मुझे मिल रहा है तो मेरे लिए इनकम है, तो भी नॉमिनल। वेजेस अकाउंट, अगर मैं पे कर रहा हूं तो एक्सपेंस है, खर्चा, नॉमिनल, और रिसीव कर रहा हूं तो इनकम है, नॉमिनल। रेंट अकाउंट, पे कर रहा हूं तो खर्चा है, नॉमिनल, मिल रहा है तो इनकम, तो भी नॉमिनल। कमीशन अकाउंट, जानता कमीशन? हाँ, कमीशन अगर पे करूंगा खर्चा, एक्सपेंस, नॉमिनल, रिसीव करूंगा तो इनकम, तो भी नॉमिनल। ऐसे और एक देता हूं, बैड डेट। बैड डेट सुना है? जब कस्टमर पैसा मार के भाग जाता है उसको क्या बोलते हैं? बैड डेट। नुकसान है, नुकसान, लॉस, ये भी नॉमिनल है। Etcetera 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 etcetera. जल्दी बोलो, ठीक है क्या? हम्म, आगे बढ़ते हैं सर। तो ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से अकाउंटिंग का क्लासिफिकेशन हो गया। अब इसमें मेरे को आपको बताना है दैट इज गोल्डन रूल्स, जिसको rules of debit and credit बोलते हैं। ये सारा बच्चा को रटा होता है जनरली। क्या आपको रटा हुआ है? बताओ ना, क्या आपको रटा हुआ है? जल्दी बोलो, क्या रटा हुआ है? एक एक करके याद करते हैं। पर्सनल अकाउंट का क्या रूल था? Debit the dash, credit the dash. बोलो, debit the receiver and credit the giver. Very good. Real account का बताओ, debit what comes in and credit what goes out. Very good. Nominal का है debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. Note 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 note, कुछ मत छोड़ो, जितना ही आसान हो, किसी को पहले भी आता हो तो ऐसा नहीं छोड़ देगा, पूरा लिखना है बच्चे, पूरा का पूरा, पूरा का पूरा। हो गया। पर मेरा एक डाउट है, ये गोल्डन रूल बचपन से हमें रटाया जाता अकाउंट्स पढ़ते ही। मेरा क्वेश्चन है, ये गोल्डन रूल के पीछे लॉजिक क्या आया, कैसे ये रूल बना कैसे भाई? पता किसी को पता है? हाँ कि ना? जवाब तो देना पड़ेगा। नहीं पता भैया, नहीं पता। क्या आप इसका लॉजिक जानना पसंद करोगे? क्या मैं आपको बताऊं ये कैसे है कि बस ऐसे आगे बढ़ जाऊं कि रूल रट लो काम चलो? छोड़ो, कोई रिप्लाई नहीं दे रहा, मतलब किसी को चाहिए नहीं, मैं इसको बिना लॉजिक के आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट लिख लो। देखो अभी भी कोई कुछ नहीं बोल रहा। अरे भाई चाहिए लॉजिक कि नहीं चाहिए, जल्दी बोलो ना।
चाहिए तो जरा ध्यान से सुनना आप मेरा बात, मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा। भैया बताइए, मैं एक ट्रांजैक्शन दे रहा हूं आपको। Ram sold goods to Shyam, मान लो एक हजार रुपए का है ये ट्रांजैक्शन दिया आपको। भाई क्या हमें लिखना है? ये लिखो तो भी ठीक है, नहीं लिखो तो भी ठीक है, सुन तो लो बहुत ध्यान से, क्योंकि लॉजिक एक बार समझ गया ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं आएगा। अच्छा ठीक है, फिर बताइए भैया। मैंने बोला Ram sold goods to Shyam, Ram ने श्याम को माल बेचा है, तो राम बेचा है तो श्याम खरीदा होगा। अच्छा मेरा पहला question, how many parties are involved in this transaction? मेरे को जवाब चाहिए, सबका सबका जवाब चाहिए जल्दी जल्दी। कितने पार्टीज है? दो। कौन कौन? एक तो बोला आपने श्याम है और एक कौन आदमी बोला राम है। चलो बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लगा सर। अब मेरे को जरा सोच के बताओ, जैसे Ram sold goods to Shyam बोला है, तो राम ने माल बेचा है और श्याम माल खरीदा है, वही बोला है ना, राम सोल्ड, तो राम ने माल बेचा है, श्याम ने खरीदा है। मेरा यहां क्वेश्चन है, in this transaction who is the receiver of the goods? Shyam. क्योंकि भैया श्याम खरीदा तो श्याम को तो गुड्स मिला होगा, तो we can say he is the receiver of the goods. And then who is the giver of the goods? Giver कौन है, दिया कौन है ये माल श्याम को? तो Ram, Ram is the giver of the goods. क्या ये बात मानते हो आप? जरा सोच के और गहराई से बताओ मेरे को, जरा सा सोच के जरा बताओ। जैसे बोला Ram sold goods to Shyam, Ram ने माल बेचा, श्याम ने माल खरीदा, तो Shyam is the receiver of the goods, Ram is the giver of the goods. किसके गोडाउन में माल आ रहा है ये सोच के बताओ तो, किसके गोडाउन में माल आ रहा है, आ रहा है, किसके गोडाउन में आया? ठीक से सोच के बताओ, किसके गोडाउन में माल आ रहा है, किसको मिल रहा है गुड्स? हाँ, राम ने तो बेचा है, राम के गोडाउन से माल बाहर जा रहा है, श्याम को बेचा है तो श्याम के गोडाउन में माल आ रहा है। आ रहा है को इंग्लिश में बोलते हैं कम्स इन। क्या मैं बोल सकता हूं कम्स इन? तो श्याम के लिए गुड्स कम्स इन है, तो राम के लिए ऐसे बोलूं, राम के लिए गुड्स गोज आउट। बोलो यस सर कि नो सर?
अच्छा, राम सेल कर रहा है और श्याम परचेज कर रहा है, बोलो तो राम और श्याम में से किसके लिए ये एक्सपेंस है? खर्चा किसके लिए हुआ, किसका खर्चा होगा? जब खरीदा है, कौन खरीदा है, राम खरीदा कि श्याम खरीदा है? तो श्याम खरीदा तो श्याम के लिए खर्चा होगा ना, एक्सपेंस है ना, तो श्याम के लिए तो एक्सपेंस हो गया। और राम बेचा है तो राम के लिए क्या हो गया? राम के लिए क्या है, इनकम हो जाएगा। यहां तक ठीक है। Now tell me, Ram has sold goods to Shyam, Ram ने माल बेचा है, श्याम ने माल खरीदा है। यहां पर हमको बताओ कौन किसको पैसा देगा? Who is suppose to pay money to whom? कौन किसको पैसा देगा? Who is suppose to pay money to whom? हाँ, तो श्याम को पैसा देना है राम को। अच्छा, मैं श्याम के व्यू पॉइंट से सोच रहा हूं, श्याम को पैसा देना है ना, इंग्लिश में ऐसे बोल सकते हैं कि Shyam owes money to Ram. English बोलू, Shyam owes money to Ram. And sir to owe, to owe को लैटिन में बोलते हैं डेबर या डेब्रे, जो इच्छा बोल लो, D E B E R E, डेबर या डेब्रे बहुत जन बोलते हैं। मतलब श्याम को पैसा देना बाकी है ना, he owes money. And to owe को क्या बोलते हैं लैटिन में, लैटिन में, इंग्लिश में नहीं, लैटिन में क्या बोलते हैं, डेबर। अच्छा, श्याम को पैसा देना है तो किसको पैसा मिलेगा, किसको पैसा मिलेगा? राम को। तो इंग्लिश में बोलूं, Ram is entrusted with the money. English, English थोड़ा सा अगर इंग्लिश समझ में आता हो तो भैया राम को पैसा मिलेगा तो he is entrusted with the money. And sir to entrust को लैटिन में एंट्रस्ट को बोलते हैं क्रेडर, समझ रहा है, क्रेडर। यही जो लैटिन शब्द है ना डेबर, इंग्लिश में आके बन गया डेबिट इंग्लिश में। और ये जो क्रेडर शब्द है ना, इंग्लिश में आके बन गया क्रेडिट। और देखो गोल्डन रूल तुमको शायद दिखाई देने लग गया होगा, मैं डिराइव करके दिखा रहा हूं कैसे आया। Debit the receiver, credit the giver. Debit what comes in, credit what goes out. Debit expenses and losses, credit incomes and gains.
बोलो बात समझ में आ रहा है? और एक मजेदार पॉइंट, बचपन से एक डाउट आता था, उसका मैं सोल्यूशन बोलता हूं। क्या जानते हो? आपको याद है डेबिट के लिए शॉर्ट में हम लोग डीआर लिखते हैं और क्रेडिट के लिए हम लोग सीआर लिखते हैं। बचपन का एक डाउट बोलता हूं, जैसे क्रेडिट के लिए यहां सीआर दिखता है, यहां तो सीआर है ठीक है, डेबिट में कोई आर नहीं था तो यहां आर क्यों लिखते हैं समझ में नहीं आता था। भाई आर ही नहीं है, कहां से डॉक्टर डॉक्टर बना के खेल रहे हैं लोग, बचपन में ऐसा लगता था। देखो आज उस सवाल का जवाब आपको दिखेगा। एक्चुअली ये लोग शॉर्ट फॉर्म जो बनाए कैसे बनाए जानते हो? First word and second last word, first word and second last word से बनाया शॉर्ट फॉर्म। तो क्रेडिट के लिए सी आर, समझ रहे कहां से आया है? पहला वाला सी आर नहीं है, first C second last R, creditor Latin word से डिराइव हुआ है ये। और डेबिट में तो आर नहीं है, डेबिट से डी आर नहीं बना है, एक्चुअली डेबर वर्ड से बना है, ये वाला डी और ये वाला आर, इसलिए डी आर लिखा जाता है। तो बचपन में कई बार क्वेश्चन आता भी था कि भैया डेबिट में तो आर है ही नहीं तो डी आर क्यों लिखते हैं शॉर्ट में, क्रेडिट तो समझ में आता है। तो आपको समझना चाहिए कि ये जो शॉर्ट फॉर्म है ये इंग्लिश वर्ड डेबिट से नहीं आया है, ये लैटिन वर्ड डेबर से आया है, इसलिए डी आर और सी आर। देखो थोड़ा डाइजेस्ट करो, समझ में आ रहा है क्या? मैं लेके चला गया, मैं बोला मैं डीप डाइव करूंगा, आप ही लोग बोले थे कि हमको मन है सुनने का, इसीलिए मैं जा रहा हूं इतना डेप्थ में। अभी तो मैंने कुछ बोला ही नहीं है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, रादर पार्टी शुरू भी नहीं है, अभी तो मैं जब बोलना चालू करूंगा तो एकदम घुस जाऊंगा अंदर। बोलो यहां तक क्या थोड़ा थोड़ा बात समझ में आया? गोल्डन रूल का लॉजिक समझ में कहां से डिराइव हुआ, कैसे डिराइव हुआ, शॉर्ट फॉर्म कैसे बना डेबिट क्रेडिट का। अगली बार किसी से पूछना ना, अरे डेबिट में तो आर नहीं है, आर कहां से आया, फिर वही जवाब देता है सब पे। हम देखें ऐसे ही होता है, बचपन से ऐसे लिखते हैं सबको, ऐसे कौन सा लिखता है, रट लो, इसका कोई लॉजिक नहीं है, बिना लॉजिक है, लॉजिक है भाई, बिना लॉजिक के अकाउंट्स होगा क्या, पागल हो क्या? हिसाब किताब बिना लॉजिक से करोगे तो मर जाओगे तो जिंदगी में। अच्छा किस किस को मजा आया, मतलब बोला कि हाँ भैया अच्छा लगा, कुछ वाव मोमेंट आया, आया कुछ वाव मोमेंट किसी को थोड़ा भी, थोड़ा अच्छा लगा? क्योंकि देखो अगर लॉजिक मजा नहीं लग जाएगा ना तो अकाउंट सब्जेक्ट में आपका ना अलग लेवल का वो हो जाएगा, मतलब नशा है, नशा, अकाउंट्स एक तरह का नशा है। लोग अलग अलग नशीला पदार्थ लेते हैं नशा करने के लिए, हम लोग हम लोग अकाउंट से नशा कर लेते हैं, अलग नशा है। ठीक है चलो भैया चलो, अब मैं थोड़ा सा कहानी को आगे बढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। और अब अपना कंसंट्रेशन जरा भी राइट लेफ्ट होने मत देना। अगला आधा घंटा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कंसंट्रेशन सुनना है। अगर किसी को लगता है सांस वांस लेना है तो लंबा लंबा दो तीन सांस ले लो, अनुलोम विलोम कर लो, वो कपाल भाती कर लो, जो करना कर लो भाई।
रिलैक्स कर लो, पानी पी लो, उठ के कहीं घूम के आना, एक बार घूम के आ जाओ। किंतु अब जब मैं आधा घंटा बोलना चालू करूंगा उस वक्त एकदम कंसंट्रेशन सुनना है। घर में किसी से बात नहीं करना चाह रहा तो सबको बोल दो कि कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा आधा घंटा, बोल दो पहले से, ठीक है ना। सारा फोन का नोटिफिकेशन बंद कर दो। कर दिया क्या? रेडी है सुनने के लिए अब? चलो तो शुरू करते हैं सर। रेडी है सारे बच्चे? सब बोल रहे रेडी सुनने के लिए? बहुत गहराई से सुनना, एकदम ध्यान से। क्या होता है बच्चे, जब कोई बिल्डिंग बनता है ना, आपको पता होगा बिल्डिंग ना चार पिलर पे खड़ा होता है, नहीं समझ में आया? कोई भी बिल्डिंग का विजुअलाइजेशन करो, बिल्डिंग ऐसे ही ना बनता है, चार कोना का जो बिल्डिंग बनता है तो हम चार पिलर खड़ा करता है ना लोग चारों तरफ। मेरा ड्राइंग इतना अच्छा नहीं है पर तुम समझ रहा होगा मैं क्या बोलना चाहता हूँ, राइट। तो भैया जैसे कोई बिल्डिंग का चार पिलर होता है तो वह अकाउंट्स का भी चार पिलर्स है। अकाउंट्स जो बिल्डिंग है, अकाउंट्स रूपी बिल्डिंग है, वो भी तो पिलर पे ही खड़ा होता है, बिल्डिंग जैसे पिलर पे खड़ा होता है, तो वैसे ही अकाउंट्स का चार पिलर है, four pillars of accounts. Do you know what are the four pillars of accounts? भैया हमको क्या पता, पता है बचपन से पता है। एसेट्स, एक्सपेंस, लायबिलिटी, डरो नहीं, and incomes. These are the four pillars of accounts. इसको डब्बा में रखना, डब्बा ऐसे बॉक्स बना के रखना, क्योंकि डब्बा है डब्बा, अंकल का टीवी डब्बा। देखा है एडवर्टीजमेंट ये वाला बचपन में? हम्म, ए, डब्बा बनाया। मेरा ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग मत देखना, तुम डब्बा बनाओ। There are four pillars of accounts. Number one, asset, liability, income, expense. तो चार तो है, asset, liability, income, expense. Asset, liability, income, expense. These are the four pillars of accounts. Clear है? अच्छा, आगे टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शन। आप जानते हो अकाउंट्स में कितना तरह का ट्रांजैक्शंस होता है? मैं बताता हूं। Transactions are of two types.
Transactions are of two types. मैं एक लिखता हूं, दूसरा तुम बोलना। एक है कैश ट्रांजैक्शन, दूसरा क्या है? Credit transaction. नहीं, मैं क्रेडिट नहीं बोलता हूं, मैं बोलता हूं नॉन कैश ट्रांजैक्शन। तो भैया क्रेडिट भी क्या गलत है? नहीं नहीं, गलत कुछ नहीं है, किंतु क्या है ना, जब क्रेडिट ट्रांजैक्शन बोलते हैं ना, credit transaction is one of non cash transactions. नहीं समझा मेरा बात, मैं बताता हूं। जैसे कि तुमने बोला गुड्स परचेज फॉर कैश, तो ये तो कैश ट्रांजैक्शन है। गुड्स परचेज फॉर क्रेडिट, भैया क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। देखा भैया कैश और क्रेडिट होता है। नहीं, जैसे कि तुम अगर अकाउंट्स पढ़ा और लिखा बच्चा है, मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, डेप्रिसिएशन सुना कभी? डेप्रिसिएशन का याद करो, बचपन में जर्नल एंट्री करते थे, depreciation account debit to fixed asset. बताओ क्या ये कैश ट्रांजैक्शन है? नहीं भैया, कैश का है यहाँ। अच्छा तो बताओ फिर ये क्या ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, उधार का ट्रांजैक्शन है? नहीं भैया, क्रेडिट तो नहीं, उधार का तो कोई बात ही नहीं है। तो इस क्या बोलोगे फिर इसको? कैश नहीं तो ये तो नॉन कैश ट्रांजैक्शन ही हो गया ना एक तरह का, पर क्रेडिट तो है नहीं। जैसे बैड डेट होता है, तुम लोग बचपन में एंट्री करता होगा, याद है कि नहीं पता नहीं, बैड डेट नुकसान है, bad debt account debit to debtor. बोले कैश है, कैश ट्रांजैक्शन है? नहीं भैया। क्या क्रेडिट ट्रांजैक्शन? नहीं। कैश नहीं है तो इसका मतलब ये तो नॉन कैश हो गया ना। तो मैं बोलना चाह रहा हूं नॉन कैश में कैश छोड़ के जितना भी ट्रांजैक्शन है सबको मैंने नॉन कैश बोल दिया। तो credit transaction is one of the type of non cash transaction. Are you getting my point? Yes sir, no sir? अच्छा, अब आप क्या करोगे, सुनना ध्यान से, कॉपी का पेज को आधा आधा कर लो, फाड़ मत लेना। आधा आधा मतलब बीच में लाइन टानना है, पता चला आधा आधा कर लो, पेज ही फाड़ के बैठ गया, बोलो भैया देखो आधा आधा, ऐसा आधा आधा नहीं करना है, लाइन टानना है ऐसे बीच में। क्यों भैया? बस मैंने बोला कर लो, थोड़ा सा भरोसा रखो। मैं एक बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट बिल्ड करने वाला हूं आपके साथ। यहां तक सारे बच्चे रेडी? Yes sir. मैं बात करता हूं कैश ट्रांजैक्शन का। जैसे हम जब कैश ट्रांजैक्शन बोलते हैं मुन्ना, कैश ट्रांजैक्शन कितना तरह का हो सकता है? चलो उंगलियों पे काउंट करके बताओ, कैश ट्रांजैक्शन कितना तरह का हो सकता है? भैया दो ही हो सकता है, या तो पैसे का आना या तो पैसे का जाना, या तो कैश आएगा या तो कैश जाएगा। कैश जाएगा तो उसको आउटफ्लो बोलते हैं और कैश आएगा तो उसको इनफ्लो बोलते हैं। हाँ कि ना, जल्दी बोलो, हाँ कि ना, जल्दी बोलो। तो भैया सुनो ना, तो इसका मतलब हम लोग ये बोल रहे हैं कैश ट्रांजैक्शन दो ही चीज होता है, या तो आपका कैश का इनफ्लो होगा और या तो कैश का आउटफ्लो होगा।
अच्छा, इनफ्लो को क्या मैं रिसिप्ट बोल सकता हूं? पैसा आया घर में, मिला, रिसिप्ट। और आउटफ्लो मतलब बाहर जा रहा है, मतलब क्या मैं इसको पेमेंट बोल सकता हूं? पेमेंट, हाँ कि ना? सारे बच्चे साथ साथ चलते रहेंगे, जरा सा भी ऊंच नीच नहीं होना चाहिए, दिमाग में जाते रहना चाहिए बात, कहीं पर भी कुछ दिक्कत तो मुझे बोलना। अब मैं बोल रहा हूं ये जो इनफ्लो और आउटफ्लो है ना कैश का, इसका मैक्सिमम रिलेशनशिप क्या हो सकता है? भाई मैक्सिमम मतलब, मैक्सिमम मतलब बताओ। पहला बात, आउटफ्लो क्या इनफ्लो से कम हो सकता है? कम हो सकता है। मतलब घर में हजार रुपया आए और नौ सौ रुपया कैश जाए, ऐसा हो सकता है? हाँ भैया, पैसा बचेगा। अच्छा, आउटफ्लो और इनफ्लो बराबर हो सकता है क्या? हाँ भैया, हजार रुपया कैश है या हजार रुपया चला गया तो आउटफ्लो इक्वल्स टू इनफ्लो बराबर हो गया। अच्छा, ऐसा हो सकता है क्या कि इनफ्लो हजार रुपया हो और आउटफ्लो आपका ग्यारह सौ रुपया हो जाए? मेरा पागल है क्या भैया? कैश आए ही हजार है और आप पॉकेट से ग्यारह सौ रुपया कैसे खर्चा कर सकते हैं? ज्यादा से ज्यादा जितना आया घर में उतना जा सकता, उससे ज्यादा तो जा नहीं सकता घर से बाहर। तो मैं बोल रहा हूं maximum relationship is equal. What I am trying to say here कि outflow can be equals to inflow, but outflow can never be more than inflow. Maximum to maximum, your outflow of cash can be equals to inflow, but outflow of cash can never be more than inflow. Am I able to make you understand this point? Yes sir, no sir. So if it is true, can I say in that case your payment can be equals to receipt? That means payment cannot be more than receipt. एक ही बात है ना भाई, लैंग्वेज ही ना चेंज करके बोले हैं, बात तो एक ही लिखे हैं, बोलो ना हाँ। सारे बच्चे मेरे साथ साथ हैं यहां तक, साथ साथ जैसे ही बोले ना एक बार थम्स अप कर लेना अगर हाँ तो, अगर नहीं समझ में आया तो ऐसे कर देना, तो मैं इसको देख के समझ लूंगा जल्दी से। ठीक है सर। नाउ अब मेरे क्वेश्चन है, जरा समझ के बताओ, why do we do payment? चलो बिजनेस में पेमेंट करते हैं, पर पर पर, पर मेरा क्वेश्चन है हम लोग पेमेंट करते ही क्यों हैं? भैया बहुत इजी है। अरे क्या इजी है बोलो ना। बोला भैया we do payment to buy goods and services. हम पैसा देंगे क्यों? हमको किसी से कुछ खरीदना होगा तभी ना पैसा देंगे, या तो उससे कोई माल खरीदना है या तो सर्विस खरीदना है।
अरे स्टेशनरी शॉप में गया कॉपी खरीदने के लिए तो उसे तुम गुड्स खरीद रहा है। अभिमन्यु सर के पास आया क्या लेने के लिए? सर्विस लेने के लिए, तभी ना तुम पेमेंट करेगा, तुमको कुछ मिलेगा ना तभी ना पेमेंट करेगा। तो मैं वही बोल रहा हूं कि we do payment, साथ साथ लिखते रहना, we do payment to buy goods and services. We do payment to buy goods and services, correct? Now tell me, why do you buy goods and services? मैंने पूछा भाई तुम पेमेंट क्यों करता? तुम बोलता भैया गुड्स और सर्विस खरीदने के लिए। अब मेरा क्वेश्चन ये है, तुम गुड्स और सर्विस ही क्यों खरीदता है? बाल की खाल निकालते हैं, समझ रहा है ना? मेरा क्वेश्चन अब ये, तुम गुड्स एंड सर्विस क्यों खरीदता है? तुम एक मोबाइल खरीदा मान लो, गुड्स ही है ना, क्यों खरीदा भैया? ऑब्वियसली उससे कुछ बेनिफिट मिलेगा इसीलिए तो ले रहे हैं। तुमने मेरे से क्लास लिया, क्यों लिया? तुमको लगता है कोई बेनिफिट मिलेगा इसलिए ना। तो can I say we buy goods and services to derive benefit from it? Why do we buy goods and services? तो we buy goods and services to derive benefit from it. तो क्यों खरीदते हैं? तो मेरा आंसर है टू डिराइव बेनिफिट। बोलो ना हाँ, to derive benefit, to derive benefit, to derive benefit, हाँ कि ना? आगे बात करें। अब मेरा क्वेश्चन है, ये जो बेनिफिट है ना, बेनिफिट देख रहा है, मैं बेनिफिट को वो किया कलर, बेनिफिट को लेके मैं कुछ चर्चा करना चाहता हूं, जरा सुनो मैं क्या लिख रहा हूं, जरा देखना। If the benefit is exhausted within the year, then it becomes your expense. But if the benefit is not exhausted, comma, but will be exhausted, then it becomes your asset. Note, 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 जल्दी करो, note, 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 note. बे कौन सा नोट? 500 का नोट कि 2000 का नोट? वो सब, वो सब नोट का बात नहीं हो रहा, मोह माया में मत फंसो।
नोटिंग हुआ? देखो हम लोग क्या बोल रहे हैं, फिर से बोल रहा हूं, why do we do payment? हम लोग पेमेंट करते ही क्यों हैं? तो मैंने बोला हम लोग पेमेंट करते हैं to buy goods and services. फिर मैंने बोला हम लोग गुड्स और सर्विस खरीदते क्यों हैं? तो तुम बोला भैया टू डिराइव सम बेनिफिट। अब जरा समझो, हम लोग बोल रहे हैं मान लो मैंने पेमेंट किया, तो पेमेंट किया तो गुड्स खरीदा तो उससे बेनिफिट मिलेगा ना। अगर बेनिफिट विद इन द ईयर मिल गया ना, ध्यान से समझना, अगर बेनिफिट मैंने पेमेंट कर दिया और बेनिफिट मिल गया मुझे उसी साल के अंदर, तब तो वो मेरा एक्सपेंस है, खर्चा है। किंतु मैंने पेमेंट कर दिया है किंतु अभी तक बेनिफिट नहीं मिला, तो वो मेरा एसेट बन जाता है, तो उसे एसेट कहलाते हैं। मैं फिर से बोलना, मैंने पेमेंट किया जिससे बेनिफिट मिल जाए, बेनिफिट विद इन द ईयर मिल गया, इस साल पेमेंट किया इसी साल बेनिफिट मिल गया, तब ये पेमेंट जो मैंने किया मेरे लिए एक्सपेंस है। और मैंने पेमेंट किया पर इस साल बेनिफिट नहीं मिला, आने वाले साल में मिलेगा बेनिफिट, तो वो मेरा एसेट बन जाता है। मैं एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं, जरा विजुअलाइज करना, ये लिखने का नहीं है, बस समझने का है। मान लो आज मैं एक बोलता हूं, आज एक तारीख है, मान लो फर्स्ट जनवरी 2020, मैंने एक फिक्स एसेट खरीदा पांच लाख रुपए में। ध्यान समझना, कितने में खरीदा? पांच लाख। मैंने पेमेंट कर दिया पांच लाख रुपया, और मैंने तुमको बताया ये फिक्स एसेट का लाइफ पांच साल है, मतलब पांच साल तक मस्त चलेगा। मतलब इस एसेट्स का लाइफ पांच साल, मतलब इसे पांच साल तक बेनिफिट डिराइव कर सकते हैं। समझो ये मेरा पांच साल मैं ड्रॉ कर रहा हूं, देखो मेरा पांच साल चालू हो रहा है, ये रहा मेरा पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल और ये रहा पांचवा साल। देखो वन टू थ्री फोर फाइव। पहले साल के पहले दिन मैंने फिक्स एसेट खरीदा पांच लाख रुपए का, पॉकेट से पेमेंट कर दिया पांच लाख रुपए का। अब जरा विजुअलाइज करके बोलते रहना, मैं यहां खड़ा हूं, आज मैंने फिक्स एसेट खरीद लिया, मैंने पेमेंट कर दिया। बोलो खरीद खरीदते ही क्या तुरंत पूरा बेनिफिट मिल गया क्या? नहीं भैया, बेनिफिट तो नहीं मिला अभी तक, नहीं मिला ना बेनिफिट। क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं इसका बेनिफिट मुझे अगले पांच सालों में मिलेगा? पांच सालों में बेनिफिट मिलेगा? हाँ भैया मिलेगा। अच्छा मैं ऐसे, तुम लोग बचपन में शायद पढ़ा हुआ है, जैसे पांच लाख का एसेट है, अब मैं पांच साल यूज करूंगा तो क्या मैं ऐसे बोलूं हर साल एक लाख का बेनिफिट मिलेगा मुझे? जैसे एक साल बीतेगा तो एक लाख का बेनिफिट डिराइव कर लूंगा। बोलो हाँ कि ना? अब विजुअलाइज करो, धीरे धीरे समय बीता, यहां खड़ा था, धीरे धीरे समय बीता, समय बीता, समय बीता, एक साल खत्म हो गया।
एक साल खत्म और एक साल तक मैंने फिक्स एसेट यूज कर लिया, बात समझ रहे हो? तो क्या मैं बोलूं कि आप समझ रहे हो, मैं यहां खड़ा हूं आज, तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं मैंने यहां पर एक साल का बेनिफिट डिराइव कर लिया? बोलो हां कि ना? किंतु बाकी चार साल का बेनिफिट डिराइव हो गया क्या? अच्छा, एक साल का बेनिफिट एक लाख रुपए आप देख पा रहे हो, क्योंकि पांच लाख पांच साल के लिए था, तो एक साल का कितना होगा? एक लाख रुपए का बेनिफिट मिलेगा। लॉजिकली सोचो, यस सर नो सर? हम्म, तो सुनो ना, एक लाख का बेनिफिट डिराइव हो गया तो ये तो मेरा एक्सपेंस बन जाएगा। और बचपन में इसी को आप लोग डेप्रिसिएशन बोलते थे, याद करो डेप्रिसिएशन। और डेप्रिसिएशन को याद करो तुम लोग अगर थोड़ा बोड़ा थोड़ा अकाउंट्स किया है कभी, तो इसको पीएल में जाके खर्चा बोल के नहीं लिखते थे कि मेरा एक्सपेंस है, एक्सपेंस ट्रीट हो गया। अब याद करो बचपन में जब बैलेंस शीट बनाते थे कुछ ऐसे ही ना लिखते थे, फिक्स एसेट पांच लाख का, पहले साल का बात कर रहा हूं, लेस डेप्रिसिएशन एक लाख का कर देते थे, बाहर आउटर कॉलम में चार लाख का फिक्स एसेट दिखाते थे। बोलो हाँ, क्या ऐसा कुछ याद आ रहा है, करते थे बचपन में? अब लॉजिकली सोचो, मैं फर्स्ट ईयर के एंड में खड़ा हूं, एक साल का बेनिफिट डिराइव हो गया तो एक साल का एक लाख रुपया मेरा खर्चा एक्सपेंस बोल के पीएल में डाल दिया, और पांच लाख का एसेट में से एक लाख का बेनिफिट डिराइव हो गया, तो यहां खड़े होके बोलो अभी तक कितने का बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ? चार लाख का। और जो अभी तक बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ, नॉट एग्जॉस्टेड, जिसका बेनिफिट एग्जॉस्ट नहीं हुआ अभी तक, विल बी एग्जॉस्टेड, फ्यूचर में इसमें से बेनिफिट मिलेगा, वो मेरा क्या बन जाता है? एसेट। इसीलिए तो सोचो लॉजिकली चार लाख बैलेंस शीट के एसेट में दिखा देते। देखो आपके लिए वो यूरेका मोमेंट आ रहा है क्या, आहा क्या बात है, ऐसा कुछ हिट कर रहा है कि बचपन में कर क्या थे, इतना कभी सोचे ही नहीं थे कि हमने पांच लाख का पेमेंट किया जिसमें से एक लाख का बेनिफिट जो मिल गया इस साल वो तो डिप्रिसिएशन बन के आ गया, खर्चा बन के, एक्सपेंस है मेरा, और जो बेनिफिट नहीं मिला अभी तक वो मेरा एसेट कहलाता है। यस सर नो सर? हम्म हम्म आगे और सोचो ना, और सोचो, मान लो एक साल और बीत गया, तो जैसे ही एक साल और बीत गया तो एक लाख रुपए का बेनिफिट और डिराइव हो गया। आज यहां खड़ा होकर अभी कितने का बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ? तीन लाख का। तो एक लाख ये तो खर्चा मान के हम पीएल में डाल देंगे और तीन लाख रुपए हम बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिखाते हैं। सोचो अब ऐसे ही सोचो, एक साल और बीत जाएगा मुन्ना, जरा सोचो एक साल और बीत गया तो एक साल का बेनिफिट और डिराइव हो गया एक लाख का। तो यहां खड़े होके अभी तक कितने का बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ? दो लाख का। तो जो बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ, <coughs> बेनिफिट डिराइव होना बाकी है, वो क्या बन जाएगा? एसेट। अरे छोड़ो यार, और एग्जांपल लेता हूं। मान लो ये मेरा गिवन ईयर है, ये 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 2023, ये 2024 है। मैंने एक लाख रुपए का स्टेशनरी खरीदा। स्टेशनरी समझते हो? पेन, पेपर, पेंसिल, है ना तेना, समझ रहे हो, सब खरीद लिया। तो पेमेंट कितना क्या पॉकेट से? एक लाख का। अब एक लाख में से मैंने एट्टी थाउजेंड का स्टेशनरी यूज कर लिया, पेन यूज कर लिया सारा घस घस के। तो कितना अभी तक यूज नहीं किया? बीस हजार का। जो मैंने यूज कर लिया, क्या मैं बोल सकता हूं ये बेनिफिट डिराइव कर लिया? अगर बेनिफिट डिराइव कर लिया तो ये मेरा एक्सपेंस मान के पीएल में डाल देना। और ट्वेंटी थाउजेंड का स्टेशनरी जो अभी तक यूज नहीं किया, बोलो तो उसका बेनिफिट डिराइव हो गया क्या? नहीं भैया, डिराइव तो नहीं है, डिराइव करना बाकी है। तो डिराइव करना बाकी है तो ये मेरा एसेट बन जाता है ना। याद करो बचपन में जब बैलेंस शीट बनाते थे वहां पर स्टॉक ऑफ स्टेशनरी बोल के दिखाते थे। तो स्टॉक ऑफ स्टेशनरी का मतलब क्या, अभी तक यूज नहीं हुआ है, बेनिफिट डिराइव नहीं हुआ है, बेनिफिट डिराइव करना बाकी है, इसलिए मेरा एसेट बन गया। तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं क्या, अगर इतना बात समझ रहे हो तो क्या मैं ऐसे नहीं बोल सकता घुमा के इस बात को क्या, कि अगर हम पेमेंट करेंगे तो payment can give rise to two things, either it will become expense और it will become asset. Payment अगर करेंगे तो दो ही चीज हो सकता है, या तो वो मेरा एक्सपेंस बनेगा या तो मेरा एसेट बनेगा। बोलो हाँ। तो मैं बोल रहा हूं पेमेंट के नीचे लिख दिया, पेमेंट के नीचे लिख दिया, पेमेंट का मतलब हो गया एसेट प्लस एक्सपेंस। क्या ये छोटा सा बात समझ में आया मेरा बात? पेमेंट को मैंने डिकोड कर दिया, पेमेंट का मतलब हो गया asset plus expense. Payment will give rise to asset and expense. Yes sir, no sir, बोलो सर। Yes sir. अब आगे जो रिसिप्ट है मुन्ना उसका बात करते हैं, रिसिप्ट का बात करते हैं, रिसिप्ट का, रिसिप्ट, रिसिप्ट समझ रहा है? रिसिप्ट, रिसिप्ट मतलब पैसा मिलना। मेरे क्वेश्चन का जवाब दो, why do we receive money? मेरे को पैसा मिलेगा ही क्यों?
अच्छा, मेरे को पैसा मिल रहा है, जैसे मैं अपना एग्जांपल लेता हूं, जल्दी समझोगे तुम लोग। तुम लोग मेरे को फीस दिए, राइट, तो मेरा धर्म क्या है? आपका धर्म है कि आप सर्विस देंगे हम लोग को, आप पढ़ाएंगे हम लोग को, यही है ना बात। तो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये बोलना चाह रहा हूं, if we receive money comma we have to give benefit. अगर मुझे किसी से पैसा मिल रहा है तो इस बार मुझे बेनिफिट देना पड़ेगा। जब मैं पेमेंट कर रहा था पिछले बार, मुझे बेनिफिट मिल रहा था, डिराइव कर रहा था, बेनिफिट मिल रहा था रिसीवर, किंतु अब अगर मुझे पैसा मिल रहा है तो मुझे बेनिफिट देना पड़ेगा, बेनिफिट देना पड़ेगा, गिवर ऑफ बेनिफिट। अब ये बेनिफिट शब्द से ही थोड़ा आगे कहानी बढ़ाया जाए, इसमें भी फिर वही दो ही बात बनता है, समझना। Cash received and benefit given, पैसा मिला और मैंने बेनिफिट दे दिया तो ये मेरा इनकम बन गया, इनकम। मेरे को आपने फीस दिया, मैंने आपको पढ़ा दिया, बेनिफिट दे दिया, तो अब ये जो पैसा मिला ये मेरा क्या बन गया, इनकम। अब मैं बोल रहा हूं cash received but benefit not given, पैसा मिल गया पर मैंने अभी तक बेनिफिट दिया नहीं है, देना बाकी है, we are liable to give benefit, तो ये मेरा क्या बन गया, लाइबिलिटी बन गया। सोच के देखो, पैसा मिल गया पर बेनिफिट मैंने अभी तक दिया नहीं है, दिया नहीं है मतलब देना बाकी है, और देना बाकी है मतलब मेरे लिए क्या है ये मेरा लाइबिलिटी। अच्छा अच्छा, if we receive payment, if we receive money, we have to give benefit. Money receive, benefit given, then it is our income. Money received but benefit not given, we are liable to give benefit, तो it becomes my liability. मैं थोड़ा बीच बीच में इंग्लिश बोल रहा हूं, आप घबरा तो नहीं जा रहे? अंग्रेज का बच्चा जैसा तो नहीं सोच रहे कि अंग्रेज का बच्चा आ गया, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं सोच रहा ना मन में, गंदा गंदा बात, ठीक है। अच्छा जी, अब जरा सुनो, अब थोड़ा कहानी को थोड़ा सा समझो। तो क्या मैं ऐसे घुमा के बोल सकता हूं क्या? अगर आपके दिमाग में जा रहा है तो receipt will give rise to two things, either it will become income और लाइबिलिटी। अगर मुझे कोई पैसा मिल रहा है तो दो ही चीज हो सकता है, या तो मेरा इनकम बनेगा या तो मेरा लाइबिलिटी बनेगा। जैसे पेमेंट होगा तो या तो एसेट या तो एक्सपेंस। वैसे अगर मुझे पैसा मिल रहा है, रिसिप्ट हो रहा है, तो इसमें भी वही बात है, या तो वो मेरा लाइबिलिटी है और या तो वो मेरा इनकम बनेगा। बोलो हाँ कि ना?
In other words can you visualize, मैं यहां पर दिखा रहा हूं, तो क्या आप दिखा पा रहा हूं क्या, liability plus income equals to asset plus expense, क्योंकि रिसिप्ट इक्वल्स टू पेमेंट है, तो रिसिप्ट का मतलब हो गया लाइबिलिटी प्लस इनकम और पेमेंट का मतलब हो गया एसेट प्लस एक्सपेंस। तो I am saying liability plus income is equals to asset plus expense. क्या ये बात से आप सहमत हो? क्या मैं लॉजिकली इतना दूर डिराइव करा पाया आपको, समझा पाया, दिखा पाया? बोलो यस सर कि नो सर? Yes sir. अब मैं क्या बोल रहा हूं और ध्यान से देखना, अब मैं जो बोल रहा हूं और ध्यान से देखना। मैं बोल रहा हूं लाइबिलिटी, ठीक है भैया, प्लस इनकम, ठीक है भैया। अच्छा उस साइड में जो एक्सपेंस था अगर मैं इस साइड ले आऊं तो माइनस हो जाएगा ना, this is equals to asset. क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? प्लस उल्टा साइड में जाता तो माइनस नहीं हो जाता? मैथ्स में सीखा नहीं है, सिंप्लीफिकेशन में सीखा होगा। अब एक चीज और ध्यान से देखो, मैं दिखा रहा हूं, ये देखो इस पार्ट को मैंने ब्रैकेट कर दिया। कोई बता सकता है इनकम से जब एक्सपेंस माइनस करेंगे तो क्या आएगा? प्रॉफिट या लॉस आएगा भैया, और क्या। मान लेते प्रॉफिट आ रहा है, चलो, तो क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता क्या घुमा के? इसका मतलब हम बोलना चाह रहे हैं कि लाइबिलिटी के साथ अगर प्रॉफिट जोड़ देंगे तो ये एसेट बनेगा। And can I say this profit belongs to the owner of the business? Profit किसको मिलेगा? बिजनेस का मालिक को। और मालिक का कौन सा अकाउंट होता है? कैपिटल। तो याद करो बचपन में जब बैलेंस शीट वगैरह बनाते थे तो जो नेट प्रॉफिट आता था उसको कैपिटल अकाउंट में जाके ऐड करते थे। तो क्या मैं ऐसे नहीं बोल सकता कि लाइबिलिटी तो ठीक है, प्रॉफिट नाम का कोई अकाउंट नहीं होता, प्रॉफिट तो कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा, तो प्रॉफिट के बदले मैं कैपिटल अकाउंट लिख सकता हूं क्या? So this is equals to asset. क्या ये लाइन कहीं देखा हुआ लग रहा है? या बचपन में हमारे इलेवन ट्वेल्व के टीचर इसी को अकाउंटिंग इक्वेशन बोल के लिखाते थे, capital plus liability equals to asset. वही तो लिखे आप, हम्म वही लिखे। Hence proved. क्या प्रूव्ड? मैंने अकाउंटिंग इक्वेशन का प्रूफ दिया है। बचपन से अभी तक आपने सिर्फ रटा था capital plus liability equals to asset, मैंने आपको डिराइव करके दिखाया कि इक्वेशन बना कैसे है, लॉजिक क्या है इसके पीछे का। मतलब कैसा लगा, अच्छा लगा, कैसा लगा?
अगर लॉजिक जानना पसंद करते हो तो अचानक से वाव मोमेंट आएगा आपके लिए। बोले अरे अकाउंटिंग इक्वेशन का भी लॉजिक है, ऐसे डिराइव हो सकता है भैया, कभी सोचे ही नहीं थे भैया। मैंने तो बोला accounts is full of logics. थोड़ा थोड़ा मजा आया, अभी तो असली मजा दिखाया ही नहीं यार, अभी तो मजा दिलाऊंगा मैं आपको, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। इतना दूर तक लिख लिया क्या? इतना दूर तक सारा बच्चा लोग लिख लिया? हम्म, अब आगे सुनो, अब मैं थोड़ा आगे चलता हूं सर। अब मैं जो आगे बोल रहा हूं यही सबसे बढ़िया पॉइंट है, और यहां जो दिल लगा के मेरे साथ पार्टिसिपेट करके सुन लिया ना, वो बच्चा आगे निकल जाएगा अकाउंट्स में, उसको फिर आगे जाके कभी तकलीफ ही नहीं होगा अकाउंट्स में, कभी तकलीफ नहीं होगा फिर अकाउंट्स में। तो अब मैं जो आगे बोलने वाला हूं ना, एकदम साथ साथ रहना बच्चे, एकदम साथ साथ, जरा सा भी ऊंच नीच मत करना तुम लोग। जब सारा बच्चा लोग मेरे को अनम्यूट करके बोलेगा हाँ भैया ठीक है, तो ही मैं आगे बढ़ूंगा। हाँ भैया आगे बढ़िए बोल दो तो मैं आगे बढ़ता हूं। वेरी गुड, सब बच्चे बोल रहे हैं हाँ भैया। तो सुनो मेरा बात, बचपन में आप लोग जब मैथ्स वैथ्स करते थे तो इंटीजर लाइन बनाया था, integer line, number line, number line कुछ ऐसे सीखा होगा, ये बीच का होता था, ये बीच में होता था जीरो, याद है? राइट हैंड साइड में जब हम लोग मूव करते थे तो यहां पर सब पॉजिटिव नंबर्स आते थे, जैसे कि ये आएगा plus one, plus two, plus three, plus four, ऐसे होता था। और जो लेफ्ट हैंड साइड में नंबर लाइन में आता था ये minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे चलता था, याद है क्या? बोलो ना। हाँ, नंबर लाइन मतलब सारे बच्चे यहां तक समझ गए, लिख लिए क्या? मेरे साथ साथ नंबर लाइन बनाओ, रुकने से नहीं चलेगा, नंबर लाइन बनाओ। मैं ये बोल रहा हूं कि ये राइट हैंड साइड अगर आप एक इमेजिनरी लाइन ऐसे ड्रॉ कर लो मनी मन, ये बीच वाला लाइन है जीरो वाला, ठीक है ना? मैं बोल रहा हूं ये राइट हैंड साइड ये सारा पॉजिटिव नंबर्स आते हैं, पॉजिटिव साइड है, और ये जो लेफ्ट हैंड साइड वाला है ना, ये नेगेटिव नंबर्स है, सारे नेगेटिव साइड है ये। क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं? हाँ सर कि ना सर?
हम्म, ड्रॉ कर लो मेरे जैसे, जैसे मैंने लिखा पॉजिटिव नेगेटिव लिख लो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, जल्दी से लिख लो। बोलो ठीक है, यस सर नो सर, एक बार बोलो हाँ ना कुछ, ठीक है। अब मेरे को एक लॉजिक लगा के बताओ, मुझे आपसे लॉजिक चाहिए। देखो कैश ट्रांजैक्शन में दो ही चीज होता है, या तो कैश का इनफ्लो या तो कैश का आउटफ्लो। मान लो तुम्हारा कैश का इनफ्लो आ रहा है, तो तुम अपने दिल से बताओ वो तुम्हारे लिए पॉजिटिव है कि नेगेटिव होना चाहिए? पॉजिटिव है। तो क्या मैं पॉजिटिव साइड में जाके अगर ऐसे इनफ्लो लिख दूं तो कोई दिक्कत है? पॉजिटिव मतलब इनफ्लो, पैसे का आना, बोलो यस सर। तो नेगेटिव मतलब क्या मैं ऐसे बोलूं ये मेरा कैश का आउटफ्लो है, पैसे का जाना? मतलब इनफ्लो का मतलब मैं बोलना चाह रहा हूं ये मेरा रिसिप्ट है, और मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि ये मेरा पेमेंट है। क्या साथ साथ चल रहे हैं मेरे बच्चे लोग? अब मुझे आपसे कुछ सवाल का जवाब चाहिए। बताओ receipt will give rise to two things. Receipt जब होता है तो कौन सा दो चीज बनता है? ऊपर में समझाया था कि जब रिसिप्ट होता है तो रिसिप्ट की वजह से दो चीज हो सकता है। क्या बनेगा? पैसा अगर मिलेगा ये, या तो ये या तो वो, क्या? हाँ, तो रिसिप्ट अगर है तो या तो वो आपका लाइबिलिटी बनेगा या तो वो <clears throat> तुम्हारा क्या नाम है, इनकम बनेगा। And payment will give rise to two things. अब आप जल्दी पकड़ लेंगे शायद, एक एसेट प्लस एक्सपेंस, क्या मैं ऐसे लिखूं? समझ रहे हो क्या सारे बच्चे? क्या मेरे साथ एट पार हैं? जरा सा भी अगर एट पार नहीं हो तो मुझे बताना। यहां तक क्लियर है? लॉजिकली क्लियर घुस रहा है मैं जो बोल रहा हूं यहां तक? हम्म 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 भैया ठीक है। अच्छा एक बात बता, मेरे क्वेश्चन का जवाब दे। अगर मैं पेमेंट कर रहा हूं, when we do payment that time we are the receiver of benefit कि we are the giver of benefit? अगर मैं पैसा दे रहा हूं, पेमेंट कर रहा हूं, तो ऐसे सिचुएशन में मैं, मैं रिसीवर ऑफ बेनिफिट रहूंगा कि गिवर? मेरे को मिलेगा कि देना पड़ेगा? बोलो बोलो, सबको इसे रिप्लाई चाहिए। हुँ? अगर मैं पैसा दूंगा आपको तो मैं आपको बेनिफिट भी दूंगा। मतलब आप बोल रहे हो कि भैया आप, आप फीस भी दे दो, पढ़ा भी दो, दोनों ही आप कर दो, ऐसे होगा क्या? अगर मैं अगर पेमेंट कर रहा हूं आपको तो मेरे को आपसे बेनिफिट मिलेगा कि मुझे बेनिफिट देना है? ऊपर ही तो लिखा था नालायक गजनी कहीं का। जल्दी देखो, why do you do payment? To buy goods and services. Why do you buy goods and services? To derive benefit ना, मेरे को मिलेगा। अगर मैं पेमेंट कर रहा हूं मुन्ना, ध्यान से समझना, अगर मैं पेमेंट कर रहा हूं तो I will be receiving the benefit ना, I will be the receiver of benefit. बोलना हाँ है बच्चा लोग, बोलना हाँ। <coughs> तो मैं बोल रहा हूं अगर मैं पेमेंट कर रहा हूं तो in this case I will be the receiver of benefit. चलो अब घुमा के पूछते हैं, चलो ये वाला चीज बोलो, देखो अब नहीं बोल पाएगा मुझे लगता है। तो अगर मैं रिसिप्ट कर रहा हूं, मुझे कैश मिल रहा है, मुझे कैश मिल रहा है, तो in this case I have to give benefit कि रिसीव बेनिफिट? मुझे कैश मिला तो इसके बदले मुझे बेनिफिट देना है कि लेना है? गिव बेनिफिट। तो can I say in this case I will be the giver of benefit? Yes sir, no sir? जल्दी बोलो, यस सर कि नो सर? अब आप लोग तो गोल्डन रूल्स पढ़ रखे हैं, dash the receiver dash the giver, कुछ बोलो, dash the receiver dash the giver. कौन रिसीवर कौन होता है? अच्छा, डेबिट द रिसीवर होता है भैया, और गिवर कौन होता है? क्रेडिट द गिवर होता है। हाँ भैया, तो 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 आप बोलना क्या चाहते हैं? बोलना क्या चाहते हैं? मैं क्या बोलना चाहता हूं देखना चाहते हो आप? रेडी हो देखने के लिए? सबका नजर स्क्रीन के ऊपर। आज पहली बार एक ऐसे चीज का आपको जवाब मिल रहा है, जब आप बचपन में पूछने गए थे तो आपको बोला गया था ऐसे ही होता है। आप लोग बचपन से जब अकाउंट बनाते हो, क्या ऐसे टी शेप में अकाउंट बनाते हो ना? अरे बोलो ना हाँ। और इस साइड को आप लिखते थे डेबिट साइड और इस साइड लिखते थे क्रेडिट साइड, याद करो। और टीचर से पूछा गया बताओ ना लेफ्ट हैंड साइड डेबिट क्यों, राइट हैंड साइड क्रेडिट क्यों? और टीचर क्या बोला था बचपन में? ऐसे ही होता है, रट लो, इसका कोई लॉजिक नहीं है, ऐसे ही होता है। मैंने प्रूव कर दिया मुन्ना, देखो स्क्रीन पे, ये साइड डेबिट होता है और ये साइड क्रेडिट, मैंने प्रूव कर दिया आज। तुम तुम ही बात कर करके तुमसे मैंने लिखा था इस साइड में डेबिट आया, इस साइड में क्रेडिट, तो ये एक्चुअली में कौन सा साइड है? डेबिट, और ये वाला साइड कौन सा होता है? क्रेडिट। इसका भी लॉजिक है, रटने का जरूरत नहीं है।
क्या सर कुछ समझ में आया? यूरेका मूवमेंट मिला? किंतु अगर आप सोच रहे हैं कि मेरा बोलना हो गया तो नहीं, पहले बोला आप समझ पाए कि अकाउंट में लेफ्ट हैंड साइड डेबिट क्यों और राइट हैंड साइड क्रेडिट क्यों, लॉजिक मिला। अब मजा का बात सुनो, बचपन में थोड़ा मोड़ा अकाउंट्स पढ़ा होगा तो आपको पता है हर अकाउंट का एक बैलेंस होता है। एसेट अकाउंट का डेबिट बैलेंस होता था, याद करो, याद करो, हाँ कि ना? लाइबिलिटी का कौन सा बैलेंस होता था? Credit balance. एक्सपेंस का डेबिट बैलेंस होता था, इनकम का क्रेडिट बैलेंस। ये भी मैंने प्रूव कर दिया। ध्यान से देखना मुन्ना, ध्यान से देखना, मैंने इसको भी प्रूव कर दिया। देखो एसेट और एक्सपेंस का होता है डेबिट बैलेंस, लाइबिलिटी और इनकम का होता है क्रेडिट बैलेंस, ये भी प्रूव कर दिया। तो दो चीज देखो अभी तक प्रूव कर दिया। ये वाला साइड में बचपन से डेबिट लिख रहे हो, मैंने प्रूव कर दिया। ये साइड में जो आता है ये डेबिट ही है, देखो मैंने प्रूव कर दिया। ये साइड हमेशा बचपन से क्रेडिट लिखते हो अकाउंट का, मैंने प्रूव कर दिया ये साइड देखो क्रेडिट है। और कौन से अकाउंट का डेबिट बैलेंस, कौन से अकाउंट का क्रेडिट, वो भी मैंने प्रूव कर दिया। बोलो समझ में आया? कितना लॉजिक है, सोचो। सब बचपन में बोलते थे ऐसे ही होता है, रट लो रट लो रट लो, कोई नहीं बताता है। मैं तो बोलता हूँ आप किसी से भी जाके पूछो, मैं तो हमेशा ओपन चैलेंज देता हूँ, नहीं बताएगा, सबके सब यही बोलेगा। आप कहीं पर भी पढ़े हो या आपका दोस्त कहीं पढ़ रहा है, जाके उनसे पूछो एक बार कि ऐसा क्यों होता है, बस इतना ही बोलेंगे ऐसे ही होता है, लॉजिक नहीं दे पाएंगे। ये मेरा चैलेंज है। चलो अभी तो कहानी शुरू हुई है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। अब एक लॉजिकल डेरिवेशन समझो, मैं क्या बोल रहा हूं। मान लो कोई नेगेटिव नंबर है, या मान लो ऐसे बोलता हूं कोई पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नंबर को अगर इंक्रीज करना है तो आगे क्या करोगे? प्लस ही ना करोगे, नहीं समझे? मैं बोल रहा हूं मान लो एक प्लस वन है, मेरे पास वन है, वन के साथ मैं क्या करूं जिससे ये मैजिक बन के थ्री हो जाए, बताओ। प्लस टू करूं कि माइनस टू करूं? प्लस टू ना करना पड़ेगा। मैं वही बोल रहा हूं, पॉजिटिव नंबर को इंक्रीज करने के लिए फर्दर प्लस करना पड़ेगा। अच्छा, पॉजिटिव नंबर को डिक्रीज करने के लिए क्या करना पड़ेगा? मान लो मेरे पास एक नंबर है प्लस फोर, इसमें क्या करें जिससे ये वन बन जाए, प्लस वन। रिप्लाई चाहिए, माइनस करना पड़ेगा ना मुन्ना, एकदम सही बोल रहे हो बच्चे, भाई आपको माइनस करना पड़ेगा। तो पॉजिटिव नंबर अगर डिक्रीज कर रहे हैं तो डिक्रीज करने के लिए उसको माइनस करना पड़ेगा। अरे फोर से वन है तो डिक्रीज ही ना हुआ है ना, नहीं समझा?
कोई पॉजिटिव फिगर फोर है, उसको कम करना है, वन बनाना है, कम करना है तो माइनस करना पड़ेगा। कोई पॉजिटिव फिगर है, उसको बड़ा नंबर बनाना है, वन से थ्री बनाना है, इंक्रीज करना है तो वहां प्लस करना पड़ेगा। क्या मैं इतना सा बात नहीं समझा पा रहा आपको कि समझ गए? समझ गए? अच्छा, अब ऐसे ही सोचो, अगर कोई मेरा नेगेटिव नंबर है उसको इंक्रीज करना है तो क्या करना पड़ेगा? नहीं समझे? माइनस वन में क्या करें जिससे ये माइनस फोर बन जाए? माइनस वन से माइनस फोर बनाना है तो नेगेटिव इंक्रीज करना है तो क्या करना पड़ेगा? प्लस थ्री की माइनस थ्री? माइनस। तो नेगेटिव नंबर को इंक्रीज करने के लिए फर्दर माइनस करना होता है। ये तो बचपन से मैथ सीखा हुआ हम लोग का। अच्छा ये बताओ, नेगेटिव नंबर को डिक्रीज करना है, भैया नहीं समझे, मेरे पास माइनस फोर है, इसमें क्या करें जिससे माइनस वन बन जाए? डिक्रीज करना है मेरे को, प्लस करना पड़ेगा। तो नेगेटिव नंबर को डिक्रीज करने के लिए क्या करना पड़ता है? प्लस। अब बच्चा लोग हंस रहा मैं जरा देखिए, बोले भैया क्या क्लास टू का बच्चा समझे हैं क्या, ये तो हम लोग अच्छे से समझ में आता है। हाँ हाँ सुनो ना, एक मजा का बात, मजा का बात मैं जो दिखा रहा हूं आप अगर देख लोगे तो मजा आ जाएगा आपको। ये नेगेटिव साइड है, बोलो ना। हाँ नेगेटिव साइड अभी मैंने प्रूव किया, ये कौन सा साइड है? डेबिट। तो मैं ऐसे बोलूं डेबिट का मतलब नेगेटिव ही होता है, अभी तो प्रूव कर दिया ये नेगेटिव साइड है और तुम बोला ये डेबिट साइड है, तो डेबिट का मतलब नेगेटिव माइनस। ऐसे ही सोचो ये पॉजिटिव साइड है और पॉजिटिव साइड मतलब ये कौन सा साइड है? क्रेडिट साइड है, अभी प्रूव किया मैंने। तो क्या मैं ऐसे बोलूं क्रेडिट का मतलब पॉजिटिव? तो मैथ्स में जहां प्लस माइनस होता है, मैं अकाउंट्स में वहां डेबिट क्रेडिट से रिप्लेस कर रहा हूं, ध्यान से समझना। माइनस मतलब डेबिट, माइनस मतलब डेबिट, प्लस मतलब क्रेडिट, प्लस मतलब क्रेडिट, प्लस मतलब क्रेडिट, माइनस मतलब डेबिट। भैया ये क्या बकवास कर रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा छोड़ो ना, नहीं समझ में आ रहा है ना, छोड़ो। और एक मजेदार बात, ये वाला जो नेगेटिव साइड है, नेगेटिव साइड, नेगेटिव साइड मतलब कौन सा चीज? एसेट लाइबिलिटी वाला साइड। तो नेगेटिव का मतलब एसेट और लाइबिलिटी होता है, ऐसे सोचो। और ये पॉजिटिव मतलब कौन सा है? लाइबिलिटी प्लस इनकम। ये कर क्या रहे हो ये? अब एकदम स्क्रीन पे, बाद में लिख लेना, बाद में लिख लेना, स्क्रीन पे देखो मैं क्या बोल रहा हूं। एसेट और लाइबिलिटी, सॉरी एसेट और लाइबिलिटी बोल रहा हूं, देखो एसेट और एक्सपेंस, एसेट और एक्सपेंस इंक्रीज होगा तो डेबिट, डिक्रीज होगा तो क्रेडिट।
लाइबिलिटी और इनकम इंक्रीज होगा तो क्रेडिट और डिक्रीज होगा तो डेबिट होता है। ये बात बचपन में पढ़ाया था ना, याद करो, मॉडर्न अप्रोच में यही सिखाया जाता था। मैंने प्रूव कर दिया मॉडर्न अप्रोच भी। मैंने आपको बताया नहीं कि मैं मॉडर्न अप्रोच सिखा रहा था, पर मैंने मॉडर्न अप्रोच आपको प्रूव कर दिया। मॉडर्न अप्रोच में सीखते हो ना, एसेट और एक्सपेंस इंक्रीज होने से डेबिट होना चाहिए, डिक्रीज होने से क्रेडिट। लाइबिलिटी और इनकम इंक्रीज होने से क्रेडिट होता है, डिक्रीज होने से डेबिट होता है। मैंने प्रूव करके दिखा दिया। मतलब अगर आप बोलोगे कि भैया इसको सुंदर से लिख दो, क्या है, आप लोग अभी तक बचपन में कैसे पढ़े थे पता है? मॉडर्न अप्रोच। आप लोग बचपन में ऐसे पढ़ाया गया था, मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से पांच अकाउंट होता है, एक, दो, तीन, चार और पांच। एक होता है एसेट अकाउंट, एक होता है लाइबिलिटी अकाउंट, एक होता है इनकम अकाउंट, एक होता है एक्सपेंस अकाउंट और एक होता है कैपिटल अकाउंट। और फिर सुनो ना, एसेट और एक्सपेंस का रूल है कि अगर ये इंक्रीज करे तो डेबिट होता है और अगर ये डिक्रीज करे तो क्रेडिट होता है। और भाई साहब लाइबिलिटी, इनकम और कैपिटल भी इसी ग्रुप में आ जाता है, क्योंकि कैपिटल भी लाइबिलिटी होता है बिजनेस के लिए। तो इसका रूल क्या है, ये इंक्रीज होने से क्रेडिट होता है और डिक्रीज होने से डेबिट होता है। ये, ये जो रूल है, ये जो रूल आप बचपन में सीखते थे, इसी को हम लोग बोलते हैं कॉमन सेंस रूल। थोड़ा देर पहले नाम बोल रहा था ना, कॉमन सेंस रूल। और मैं बस इतना ही बोलना चाहता हूं, हेंस प्रूव्ड। कौन बोलता है कि अकाउंट्स रटना पड़ता है? कितने जन को ये लॉजिक जान के सच्ची में मजा आया? कभी कोई बताया था बचपन में, बता कोई लॉजिक ये सब? ये बोलते थे ना रूल्स है रट लो। अब तुम बता क्या ये रूल्स है कि लॉजिक है पूरा? शेयर लॉजिक, लॉजिक और कुछ नहीं अकाउंट्स लॉजिक छोड़ के। क्या जो मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बोला था कि मैं आपके अकाउंट्स का नजरिया चेंज करने वाला हूं तीन क्लास में, क्या दो क्लास में थोड़ा मोड़ा नजरिया चेंज हो रहा है अकाउंट्स के बारे में? गलती से आप मेरे अकाउंट्स के फैन तो नहीं हो जा रहे हैं कि भाई साहब अलग लेवल का? मैंने थोड़ा देर पहले ये वार्निंग भी दिया था, ये सब लॉजिक सुन के कहीं आप मेरे फैन मत बन जाओ।
मैं उम्मीद करता हूं कि मैं कुछ नया सिखा पाया आपको। आता तो सबको सबको, मैंने कोई ऐसा बात नहीं बोला कि कोई नया चीज है जो आपने बचपन में कभी नहीं देखा है, सारा वही बात बोला, बट लॉजिक कैसे। मैंने आपको गोल्डन रूल्स का लॉजिक दे दिया, मैंने आपको अकाउंटिंग इक्वेशन का लॉजिक दे दिया, मैंने आपको अकाउंट जो टी फॉर्म होता है ये डेबिट क्यों ये क्रेडिट क्यों इसका लॉजिक दे दिया, एसेट एक्सपेंस का डेबिट लाइबिलिटी इनकम का क्रेडिट बैलेंस होता है ये लॉजिक दे दिया, कॉमन सेंस रूल का भी लॉजिक दे दिया। आगे से ना कोई दोस्त या आजू बाजू में उछलता हुआ दिखाई दे ना कि मेरे को अकाउंट बहुत आता है, तो उनसे बस ये छोटा छोटा क्वेश्चन कर लेना और वही दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। सबसे मजेदार बात, अगर आपसे कोई टीचर भी कभी लगे ना, मैं बोलता हूं देखो ये बात, कभी कोई टीचर भी लगने आ जाए कि वो अगर शो ऑफ करे बहुत ज्यादा अकाउंट्स आता है उनको, तो उनसे बस ये चार क्वेश्चन पूछ लेना। टी फॉर्मेट का जो रीजन है डेबिट क्रेडिट क्यों है, और कॉमन सेंस और गोल्डन रूल का लॉजिक क्या है, और अकाउंटिंग इक्वेशन का प्रूफ। और वहीं पर सिर्फ एक ही आंसर मिलेगा तुमको, ऐसे ही होता है, और तुम समझ जाना फिर लेवल ऑफ नॉलेज कितना है उनका। वो अकाउंट्स लॉजिकली जानते हैं कि रट के आए हैं, वो तुमको समझ में आ जाएगा। तो मेरे क्लास में मैं यही बोला था पहले दिन, रट्टाफिकेशन नहीं चलेगा मेरे यहाँ, मेरा सारा बात लॉजिक लेके चलेगा। हम लोग आपके माइंड को क्वेश्चनिंग माइंड बना देंगे। अभी आप जो क्वेश्चन नहीं पूछते हो ना, मैं धीरे धीरे आपको इतना बताऊंगा कि एक टाइम आएगा जब मैं लॉजिक नहीं बोलना चाहूंगा कि तुम पूछेगा लॉजिक बताइए, लॉजिक बताइए, इसके पीछे का लॉजिक बताइए, मजा नहीं आ रहा है, नहीं तो ये मैं आदत बिगाड़ के रहूंगा तुम्हारा, क्योंकि मुझे प्रोफेशनल्स बनाने हैं। वो इलेवन ट्वेल्व बीकॉम का बच्चा थोड़ी ना पढ़ा रहे कि रट के पास हो जाएंगे। बोले ठीक है आज इतना ही रखते हैं और भारी नहीं करेंगे, नहीं तो क्या होगा ना एक्सीडेंट हो जाएगा, फिर इससे ऊपर देखें तो एक्सीडेंट हो जाएगा। पर यहां तक सारा बच्चे को क्लियर है, कुछ पूछना है यहां तक? ठीक है, फिर आज इतने रखते हैं। बट एक रिक्वेस्ट है, मैंने आज जितना पढ़ा है पूरा रिवाइज करके अगले क्लास में, ठीक है ना, इसी एंथुजियाज्म से आगे बढ़ाएंगे अपने बेसिक्स को, अगले दिन और आगे लेके जाएंगे, ठीक है ना। हाँ, अगले दिन हम लोग थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल छुएंगे जो तुमको मन हो रहा है। देख दो दिन हो गया, आज पहली बार तो डेबिट क्रेडिट लिखा और अभी कुछ एंट्री वेंट्री कुछ नहीं कराया अभी तक, सोच, और अकाउंट्स में चार घंटा बात हो भी गया, सोचा भी नहीं होगा ऐसा हो सकता है अकाउंट्स में क्या। ठीक है, अगले दिन अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय बाय।